अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, Eid मुबारक। Eid Ka Samaa आप सबके लिए लेकर आए हैं ढेरों खुशियाँ। तो चलिए आइए मिलकर Eid Ka Samaa बांधते हैं और मीठी मीठी बातें करते हैं। और चले आइए आपको मिलवाती चलो अपने खास मेहमानों से। आज हमें ज्वाइन किया है मारूफ शायर जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। जी मैं बात कर रही हूँ Khalil-ur-Rehman Qamar साहब की, जो कि मशहूर ड्रामा निगार है। उनके साथ हमें ज्वाइन किया है Orya Maqbool Jan ने, जो कि सीनियर एनालिस्ट जर्नलिस्ट है। और उनके साथ हमें ज्वाइन किया है चौधरी मोहम्मद अकरम साहब ने, जो कि पॉलिटिकल एनालिस्ट सोशल एक्टिविस्ट है। और तो और हमें ज्वाइन किया है सुरीले कवाल ने, जो कि बदुमली से जिनका ताल्लुक है, शाहान मुजफ्फर खान साहब। और तो और हमें ज्वाइन करेंगे ऑडियो कॉल पे आ, Sahil Adeem साहब भी।
बहुत बहुत शुक्रिया बुशरा, जैसा कि आपने ज़िक्र किया खलील खलील साहब, औरिया साहब, चौधरी साहब, आप सबको Eid मुबारक और आप तमाम की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। सुरीले साहब आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया और जितने भी लोग हमें देख रहे हैं आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। बिलखुसूस इस हवाले से भी कि आपने रमज़ान में भी आ, जो हमारी रमज़ान ट्रांसमिशन थी वो रमज़ान का समा से अब हम हैं Eid Ka Samaa में, तो यकीनी तौर पर जैसे रमज़ान का समा बहुत अच्छा गुजरा है, Eid Ka Samaa भी आपका बहुत अच्छा गुजरेगा। और आपकी Eid की खुशियों को दोबाला करने के लिए पाकिस्तान की वो नुमायाँ और मारूफ शख्सियात जिनको आप टेलीविज़न पर देखते हैं, जिनका आप काम देखते हैं, जिनको आप अखबारात में पढ़ते हैं, जिनको आप मुख्तलिफ़ महाफिल में, मज़ाकरों में आप उनको सुनते हैं, आज यहाँ से Eid Ka Samaa से आप उनको देखेंगे, सुनेंगे और उनकी Eid जानेंगे। बुशरा की कैसे गुजरती है।
बिल्कुल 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 Eid Ka Samaa बांधा है हमारे ख़ास मेहमानों ने। और आपको कैसे बताएं कि हमारे साथ मारूफ शायर हैं, ड्रामा निगार हैं, कॉलम निगार हैं और तो और सोशल एक्टिविस्ट, पॉलिटिकल एनालिस्ट और साथ सुरीले कवाल भी है। तो क्या ही कॉम्बिनेशन है आज की इस महफिल का।
कॉम्बिनेशन है बहुत अच्छा। खलील साहब, कैसी गुजरती है ईदें सर?
पिछले दो सालों से अच्छी नहीं गुजरी।
वो क्यों सर?
मैं Eid समझता हूँ इज्तिमाई खुशी को, और जब मेरे यहाँ गरीब आदमी इस मुआशी कत्लेआम में पिस रहा हो तो मैं अकेला कैसे Eid मनाऊंगा?
इज्तिमाई खुशी को।
मैं वो काइंड नहीं हूँ।
तो ये तो ज़्यादा तकलीफ़ वाली बात है।
ओ, मैं इतनी तकलीफ़ में से गुजर रहा हूँ कि आपकी सोच। Eid एक इज्तिमाई खुशी का नाम है, उसको सिर्फ सेलिब्रेट नहीं करते, उसको दूसरों की ज़िंदगी में कंट्रीब्यूट करते हैं।
हम्म।
And if you do not do that, you are not celebrating. अपनी खुशी तो सब मना लेते हैं।
इस इज्तिमाई खुशी की तरफ हम फिर कैसे वापस आएंगे? और आप को लगता है
दुआ कीजिए अल्लाह से, अल्लाह मेहरबानी करे और इस मुल्क के हाल पे और मेरे गरीब आदमी की ज़िंदगी जो है वो बदल जाए और हम उसको वो जगह दे सकें और ये एहसास कर सकें कि दुनिया में हर ज़ीरो जो आया है उसको जीने का बराबर का हक़ है। जब तक ये सोच और एहसास पैदा नहीं होगा, आप किसी तरह भी इस मुल्क में कोई बेहतरी नहीं कर सकते।
इस ख़ास सोच और एहसास को पैदा करने के लिए कुछ काम भी करना पड़ेगा।
वो जितनी मेरी मकदूर भर मेरी हिम्मत है, शायद उससे भी ज़्यादा मैं कर रहा हूँ। घबराइए मत, मैं खाली खाली लफ्ज़ों का सहारा लेने वाला आदमी नहीं हूँ।
और यह सब जैसे अभी Khalil-ur-Rehman Qamar साहब ने कहा कि Eid दो साल से अच्छी नहीं गुजर रही, और जो लिखते हैं, जो तहरीर से और तकरीर से जिनका ताल्लुक़ होता है, जो तख्लीक से जिनका ताल्लुक़ होता है, उनमें हसासियत भी ज़्यादा होती है। मुआशरे को ज़्यादा हसास अंदाज़ से परखते हैं, समझते हैं और फिर अपने ख़यालात का इज़हार करते हैं। ये तो बहुत तकलीफ़ की बात है कि Eid के मौका पर भी अगर इस एहसास में रहें कि मेरे गरीब।
देखिए, सेवेंटी फाइव साल पहले, बल्कि उससे भी पहले चले जाएँ, कम से कम नब्बे साल पहले अल्लामा इकबाल ने इस Eid के बारे में कहा था कि Eid आज़ाद शुकोह मुल्क, Eid महकूमा हजूम, एक हजूम है महकूमों की Eid जो होती है, उसमें उसने बड़ी लंबी नज़म लिखी। हमें इस बात का एहसास होना चाहिए था कि हमें आज़ादी मिल गई है, लेकिन शायद ऐसी सूरत हाल नहीं है। और ये बात उन्होंने जो बात की वाकई ठीक कही है कि इज्तिमाई खुशी है। इज्तिमाई खुशी इसलिए है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है
सल्लल्लाहु
कि Eid शहर से बाहर खुले मैदान में मनाओ। औरतों से कहा है कि तुम Eid के अंदर दाखिल हो, तुम्हारे पास दुपट्टा नहीं है तो पड़ोसी से दुपट्टा मांग के जाओ। तुम अगर उन अयाम में हो जिनमें तुम इबादत नहीं कर सकती तब भी तुम जाओ, ताकि तुम बता सको कि तुम एक आज़ाद कौम की शहरी हो। देखें, अल्लाह तबारक व तआला ने पैगंबरों को बुनियादी तौर पर भेजा ही दो चीज़ों के लिए। एक, अपनी उस कौम को आज़ाद करने के लिए। हज़रत मूसा जो थे, जब आए हैं तो हज़रत मूसा के पास अल्लाह ने मोजज़े दिए। यद बैदा हाथ यूँ रखते थे, लहलाने लगता था, लाठी पड़ी हुई थी, उस सांप बन जाता था। और कहा जाओ अब तुम फ़िरौन के पास जाओ। बड़ी मज़े से लोग रह रहे थे बनी इसराइल पर, ज़ाहिर बात है आराम से, और कुछ नहीं, थोड़ा छोटा बड़ा घर भी था, सब कुछ था, बाकी मजदूरी भी मिल जाती थी, बेशक आराम बनाने की मिलती थी। तो उन्होंने ये नहीं कहा जाओ अल्लाह को मानो, ये नहीं कहा मैं रसूल हूँ, इरसल माना बनी इसराइल, बनी इसराइल को आज़ाद करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे Eid कब फ़र्ज़ हुई है?
ओह यस,
जब आप मक्के की ग़ुलामी से बाहर निकले मदीना में। दूसरा दूसरी चीज़ कि हमने अंबिया को नाज़िल किया लियकूम अन्नास बिल किस्त, कि इंसानों के दरमियान अदल कायम करें, यानी इन मुसलमानों के दरमियान नहीं, इंसानों के दरमियान अदल कायम करें।
इंसानों के दरमियान।
ये दोनों चीज़ें जिस माशरे में मफकूद हो जाएं वहाँ Eid बेमानी होकर रह जाती। दो बहुत बुनियादी चीज़ें हैं, अम्बिया की ड्यूटीज़ हैं दोनों।
तो ये तो फिर स्पिरिट जो खलील साहब ने कहा, स्पिरिट तो वही है जो उन्होंने बयान।
उनका उनका दुख बिल्कुल ठीक है, सेंसिटिव आदमी है, सेंसिटिव आदमी का दुख बड़ा डीप होता है।
हम्म
मैं आपको एक बताऊं, कपड़े पहन के प्रोग्राम में नहीं मैं आपके साथ कर लूँ, बाकी चीज़ें कर लूँ, ये बिल्कुल और चीज़ है। आपको पता है कि आपके मुल्क से एक ज़माने में मज़दूर हिजरत किया करते थे, एक ज़माने में बेचारा किसान खेतों को छोड़ के जाया करता था। आपकी पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि आपके मुल्क से पढ़ा लिखे बंदे ने हिजरत की है,
ओह यस,
पैसे वाले नहीं, पढ़े लिखे बंदे ने हिजरत की है। ये यहाँ पर उसका दफ्तर है, एक क्या नाम है इसका जो है, जो डॉक्यूमेंट टेस्ट करता है फॉरेन ऑफिस का, नहीं फॉरेन ऑफिस का जो डिप्टी चीफ ऑफ प्रोटोकॉल कहते हैं।
इमिग्रेशन।
हम्म
सौ बंदे, मैं उस दिन उसके पास गया, एक काम, सौ कहता है, सौ की हमारी एवरेज थी, पंद्रह सौ की एवरेज हो गई डेली,
सौ से पंद्रह सौ की होगी।
अच्छा,
पंद्रह गुना ज़्यादा। डॉक्यूमेंट अटेस्ट तो वही कराने आएगा ना जो पढ़ा लिखा है, जो पढ़ा लिखा है,
जो बाहर जा रहा है, पढ़ा लिखा है, पढ़ा लिखा है,
जिसके पास यूनिवर्सिटी की डिग्री है।
बिल्कुल सही बात,
सब इसका मतलब ये है कि परिंदे जब किसी जगह से कूच करने लग जाएं
डिग्रीज हैं।
वाह वाह वाह,
किसी बस्ती से,
हाँ
सलामत रहिए।
हाँ
समझो वहां पर।
बस्ती उजड़ गई है।
चौधरी साहब, ये
सीधा बोलिए, मैं बोलता हूँ आपका भी जुमला।
हाँ जी, जी हाँ।
जी
परिंदे जब कूच करने लग जाएं तो समझो बस्ती उजड़ गई है या उजड़ने वाली है।
चौधरी साहब, Eid का मौका है और यकीनी तौर पर यह भी एक नहायत अहम पहलू है जिस पर अभी खलील साहब ने शुरू किया, फिर औरिया साहब ने बात को आगे बढ़ाया। तो ये तो खुशी के मौके पर एक अपने आप को झंझोड़ने वाला भी सामान है।
एक तो मेरे साथ ज़्यादती आप लोगों ने ये की कि इनके साथ बिठा दिया मुझे, ठीक है। तो मुआशरे को अपनी सोच से बदलने वाले लोगों के साथ बैठ के मुआशरे की सोच की अक्कासी जब आपकी आंखों के सामने हो रही हो तो आप हकाइक को कैसे छुपा सकें। तो Khalil-ur-Rehman Qamar ने कूज़े में दरिया को बंद किया, सिर्फ थोड़ी सी तरमीम कि ये दो साल मैंने तो उन्नीस सौ पचासी से जिन लोगों के हवाले ये मुल्क है जो आज भी उन्हीं के हवाले है, तो मेरे नज़दीक तो हम उन्नीस सौ पचासी से तबाही और बर्बादी का सफ़र जिस रफ्तार से तय कर रहे हैं, अब तो हम अंजाम के पास बैठे हैं। अंजाम हो चुका शायद, आप यकीन माने सिर्फ यकीन नहीं आ रहा, आंखें देख रही हैं, दिल मान नहीं रहा है, दिमाग दिल का साथ नहीं दे रहा है। ये आप थोड़ा सा बाहर निकलें और सिर्फ लोगों से एक चीज़ पूछें कि वो Eid का इंतज़ार क्यों कर रहे थे। सच ये है, Eid का इंतज़ार लोग सिर्फ दो वजूहात से कर रहे थे कि या तो उन्हें बोनस मिलेगा या एक महीने की सैलरी शायद जल्दी मिल जाएगी और शायद उनके चंद घंटे चंद दिन अपने ख़ानदान के अफराद के साथ गुजर जाएंगे।
हम्म ओह
इसके अलावा तो मेरा ख्याल है कि अब लोगों को अपने घर के लोगों की शक्लें याद नहीं रही।
सही बात।
एक बात मैं ऐड कर देता हूँ माजरत, एक इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि रमज़ान ख़त्म होंगे तो कीमतें कम हो जाएंगी।
जी खलील साहब,
दुरुस्त बात है, ये तो हमारी बेहिसी की वो हालत है।
ये भी बात है, दुरुस्त बात
यानी इस पे तो मैंने क्योंकि ख़ुद इस फील्ड में काम किया हुआ है और बड़ी बदकिस्मती से हम मुसलमान कीमतों के साथ जो हशर यकम रमज़ान से तीस रमज़ान तक करते हैं, वो मेरा ख्याल है कि हमारे लिए शर्मिंदगी और हमारी जो पसमानदगी है उसकी वजह बयान करने के लिए काफ़ी है। लेकिन अफसोस ये है कि हम हर साल वहीं से आगाज़ करते हैं और जो परसेंटेज हमने पूरे साल में कम की होती है उसको बढ़ा के मल्टीप्लाई करके कौम से वसूल कर रहे होते हैं, लेकिन कभी सोच नहीं आई। और वजह यह है कि बदकिस्मती से कौम की तरबियत ही नहीं हुई, तो इसलिए किसी से शिकवा करने का कोई फ़ायदा नहीं है। हम सब उतने ही ज़िम्मेदार हैं जितने बाकी हैं,
हम्म।
सबके सब
क्योंकि हम भी उन्नीस सौ पचासी से इसी खामोशी के साथ सबके साथ चल रहे हैं और सिर्फ अपनी हालत बदलने पर गौर करते हैं कि मेरा आज का दिन कैसा गुजर जाएगा।
हम्म। हम्म।
ये इन्होंने ब्रेन ड्रेन की बात की, मैं उसको थोड़ा सा सिर्फ
हाँ।
ये तो नहीं कह सकता, लेकिन पाकिस्तान में जिन लोगों के पास दस मिलियन है ना,
हम्म।
हम्म
वो दस मिलियन दे के स्किल वीज़ा लेके दुनिया में जाके वो मजदूरियां करते हैं जिनका वो पाकिस्तान में तसव्वुर नहीं कर सकते,
सही कह रहे थे, हाँ
तसव्वुर नहीं।
ठीक है,
और वो वो दस मिलियन पाकिस्तान में लगा के अपना काम करने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म।
उन्हें यकीन नहीं रह गया कि ये दस मिलियन लगा के हम कोई काम कर सकेंगे, कोई कामयाबी हो सकेगी, इसका रिटर्न आ सकेगा। वो उस पर उस बात को अहमियत देते हैं कि ये दस मिलियन खर्च करें, स्किल वीज़ा लें और वहाँ जाके बेशक स्वीपर की नौकरी करें, बेशक ड्रिल मशीन के ऊपर खड़े हो जाएं या कोई और काम करें।
हाँ
तो यानी ये बेयकीनी की कैफियत जो है इस सोसाइटी को बुरी तरह निगल रही है।
हम्म।
लेकिन अफसोस ये है कि हम सिर्फ यहाँ बैठ के ये गुफ्तगू करेंगे और बाहर जाके लोगों के लिए इसमें कोई पैगाम इसलिए नहीं है कि जिन्होंने ये तब्दीली लेके आनी है वहाँ पे इसका कोई ख्याल नहीं है और ना उसकी तरफ बढ़ रहे हैं, ना सोच रहे हैं, ना आगाज़ किया है। मेरी वालदा कहती थी कि जब घर के भाग जो है ना दरवाज़े से नज़र आ जाते हैं तो आप यकीन माने कि इस मुल्क की हालत जो है ना हर शख्स के चेहरे से पढ़ी जाती है। हर शख्स का चेहरा पढ़ने के बाद उसके हालात का अंदाज़ा हो जाता है।
चेहरा पड़ा जाता है, बिल्कुल।
पाकिस्तान में एक डेढ़ या दो परसेंट लोग रह गए हैं जिनके पास ये सोचने का वक्त नहीं है कि कल महंगाई हो जाएगी क्या होगा, कारोबार नहीं चलेगा क्या होगा।
हम्म।
बाकी अठानवे फ़ीसद तो उसी के साथ है जो डे टू डे बेचारों ने ज़िंदा रहने के लिए क्या करना है, वो घर उसी स्ट्रेस में जाते हैं। मैं अपने ड्राइवर को जब वो मेरे सामने किसी मोटरसाइकिल वाले के साथ या साइकिल वाले के साथ थोड़ी सी कोशिश करता है, हारन
उलझता है।
हम्म,
हाँ।
मारता है, तो मैं उसे हमेशा रोकता हूँ। मैंने कहा तुम्हें अंदाज़ा है कि वो किस स्ट्रेस में जा रहा है, वो घर में किस हालत से
अल्लाह अल्लाह
सही बात है, बिल्कुल सही बात।
निकल के आया है और कहाँ किस हालत में जा रहा है, तुम उसे हारन क्यों मार रहे हो? बेहतर नहीं है कि तुम रुक जाओ, वो कोई ना कोई और मजीद
अल्लाह
पैनिक पैनिक कर जाता बंदा।
गलती करेगा। हाँ,
अल्लाह अल्लाह
बिल्कुल सही बात।
तो हम तो इस हालत का शिकार हैं। बेहंगम जो ट्रैफिक होती है वो आपको इसलिए नजर आती है कि
आह,
एंग्जाइटी,
लोग ज़हनी यकसुई का शिकार नहीं है, वो उससे बेसकूनी का शिकार है।
यकसुई का शिकार।
ये बड़ी अच्छी बात की आप।
बहुत अच्छी बात, बहुत।
हमें ज्वाइन कर चुके हैं जी, कौन ज्वाइन कर चुके हैं?
बिल्कुल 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 जी जी। इसी के साथ हमें Eid Ka Samaa में हमारे एक और ख़ास मेहमान ने ज्वाइन किया है, Sahil Adeem साहब ने। अस्सलाम वालेकुम
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।
जी, ईद मुबारक।
अल्लाह ताला आप सबको भी आसानियाँ दे और मेरे असातिज़ा जो बैठे हैं जो बैठे हैं उनको भी ईद मुबारक हो। साहब अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। खलील साहब अस्सलाम वालेकुम।
आपको भी बहुत ईद मुबारक।
जी अस्सलाम वालेकुम जनाब।
और आप माशाअल्लाह इतने अच्छे और बड़े आदमी हो कि आपका हम में से कोई भी उस्ताद नहीं है।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।
जी बेशक बेशक, हम तो मैं तो हम तो मैं तो एतराफ़ कर किया है हमेशा कि आपसे सीखता हूँ
हम तो अब सीखने लग गए हैं आपसे। सलामत रहिए आप।
अस्तगफिरुल्लाह सर, कैसी बातें कर जाते हैं आप। कई दफ़ा तो ऐसा लगता है ज़मीन फटेगी अंदर घुस जाऊंगा मैं। और साहब ऐसे ना कहा करें।
नहीं नहीं, इन्होंने अभी आपके वालिद साहब का, आपकी वालदा का बड़ी मोहब्बत से जिक्र किया है और बहुत
अच्छा अच्छा,
जी। इनके वालिद से तो हम तो हम तो उनके ऐसे जैसे कहते हैं टावरिंग पर्सनैलिटी थे, इसकी शख्सियत क्या बात है जी इनकी।
उनके इल्म को
अल्लाह
अल्लाह ताला उनको जन्नत के आला दर्जों में जगह दे। मेरी गुजारिश है आप उनके लिए दुआ किया
आमीन।
आमीन आमीन आमीन।
कीजिए।
Sahil साहब, Eid का मौका है, Eid की गुफ्तगू हो रही है। खलील साहब ने कहा है कि ये गुज़िश्ता दो बरस से Eid नहीं मना रहे हैं और उसकी वजह यह है कि जब मुल्क में इर्द गिर्द इतनी ज़्यादा मुश्किलात हैं और गरीब जो है उस हर इंसान के लिए ज़िंदगी मुश्किल तर होती जा रही है, तो जो Eid है वो तो इज्तिमाई खुशी का नाम है।
अल्हम्दुलिल्लाह।
उसी को आगे बढ़ाया औरिया साहब ने, फिर चौधरी साहब ने कहा कि ये तो हमारे भाग हमें दरवाजे से नज़र आ रहे हैं किसी भी जो घर के ना, तो हमारे तो हर शख्स परेशान नज़र आ रहा है। तो Eid के इस मौके पर गो कि ये खुशी का मौका तो है, लेकिन आप जैसे जो लोग हैं इनके लिए तो फिर Eid तकलीफ़ का बायस बनती है, जैसे अभी खलील साहब ने भी कहा है।
सर यही शऊर है, अल्लाह ताला ये शऊर ज़्यादातर पाकिस्तान के लोगों को नसीब कर दे और हमारा यही काम है कि जितनी जल्दी लड़के और लड़कियों में ये शऊर जल्दी उजागर किया जाए, जितनी जल्दी बारहवें तेरहवें चौदहवें साल में उनको एक ऐसी टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप दोनों दे सकें हम कि भाई देख लो कि ये वो हालात नहीं हैं कि जो कि किसी भी मौके के ऊपर आ, आ, उस बड़ी हकीकत से आपको ना आशना कर दें। तो अगर एक कौम एक नस्ल ने अगर कर दिया तो अगली नस्ल Eid मनाने के काबिल हो जाएगी इंशाअल्लाह। बिल्कुल दुरुस्त बात है कि ये Eid तो असल में दो अरब मुसलमानों को यकजा करने का त्यौहार है।
बेशक बेशक
किस चीज़ की खुशी के लिए? कि हम एज अ कॉन्शियस नेशन उस बड़े ऑब्जेक्टिव के ऊपर गामजन है। पूरा हो रहा नहीं हो रहा तो अल्लाह का काम है, मगर हमारी कोशिशें जो है ना वेल डायरेक्टेड हैं। तो वो वो बड़ों का यही काम है दुनिया में कि जैसे ही बच्चा बलूग़त तक पहुंचे तो उसको बताए। इमाम जाफ़र सादिक ने कहा कि जिसको सूरज की पहली किरण कौम के मसले नहीं लेके आती तो वो वो मुसलमान हुआ ही नहीं। तो this is a bigger aperture कि हम सुबह उठते हैं तो सबसे पहले हमें ये देखना चाहिए कि घर पे आग तो नहीं लगी हुई। जिसके घर पे आग लगी हो उसको और कोई क्या काम, उसने क्या नौकरियां और शादियां और उसने क्या और क्या काम उसका। तो सबसे पहले तो वो आग बुझानी ज़रूरी है कि जो हमारी मोरल मोरालिटी की डेफिनेशन को लग चुकी है। जिस दिन हमारा काम मोरल डेफिनेशंस को क्लियर करना हो जाएगा तो अगली नस्ल खुद ही अपनी जान में आ जाएगी, ताकत में आ जाएगी। हमारा पहला और एक्चुअली हमारा इस वक्त तो एक ही काम है कि हर एस्पेक्ट से मोरालिटी की डेफिनेशन को वाज़े कर दें कि भाई ये है, अब इसके लिए जान जाती है, माल जाता है, ये बात की बहस है। पहले ये है क्या चीज़, ये किस चिड़िया का नाम है कि भाई तुम्हें क्या हकीकत आशना करके दी थी हमने।
साहिल भाई, मसला सारा ये है कि जो जो हमला है, क्या आप समझते हैं कि हमारा मुस्लिम स्कॉलरशिप जो है मुकम्मल तौर पे फेल हो चुका है? आपने मॉरल उसकी बात की है, आपने उसकी हमारे यहाँ जो ट्रेडिशनल मुस्लिम स्कॉलरशिप है उसको अंदाज़ा ही नहीं हमला किस किस्म का है। यही वजह है कि हमारे ऊपर हमलावर हो रहे हैं। और मैं अब छोटी सी अब मिसाल आपको इज्तिमाई ज़िंदगी की दूँ कि मैं जब बच्चा था तो पूरे शहर में, गुजरात शहर कोई छोटा शहर नहीं था, एक ईदगाह होती थी जहाँ लोग जाके Eid पढ़ते थे। आप मुझे बताइए किस शहर में ईदगाह रह गई है? और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो इज्तिमाई इबादत का तसव्वुर भी ख़त्म हो चुका है। एक तो ये, और बाकी जो लोग, हम लोग जो जो लोग हैं जो समझते हैं कि कुदरत दीन का इल्म है, वो कितना काम कर रहे हैं, कुछ भी नहीं।
एक बात मैं आपकी आपकी इस बात में ऐड कर दूं कि मुस्लिम स्कॉलर्स को कैसे पता चलेगा कि हमला हो गया हुआ है, वो खुद एक दूसरे के ऊपर हमलावर हैं।
जी <laughs> सही,
जिस कदर गाली दी जा रही है एक दूसरे को, एक दूसरे की फ़िका को और फ़िकाई मसाइल के ऊपर एक दूसरे को, उसके बाद हम तसव्वुर करते हैं कि हमारे दीनी स्कॉलर्स हमारे लिए हमें ऐसा मकाम मयस्सर कर सकेंगे जहां हम दीन के एक झंडे के तले खड़े हो जाएं।
जी सही।
मुमकिन ही नहीं है। और आपके सबसे पहले भटकने की पहली वजह ही यही है।
बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त बात है। Custodianship has to take the ownership. Custodian जब खुद ओनरशिप नहीं ले, आम सा लड़का और लड़की को ये बहाना मिल जाता है कि मैं कुछ ना भी करूं तो मैं मोरली करेक्ट हूँ। वो कस्टोडियनशिप के ऊपर पूरी तरीके से इन्हिसार करता है कि मेरा मेरा एक्शनेबल, मेरा जो जो मेरी वक़्त है वो क्या है। हर इंसान अपनी फिल्म का हीरो ही होता है, उसको उस हीरो के आर्किटाइप की डेफिनेशन वो अपने बड़ों से लेता है और कस्टोडियन से लेता है। तो कुरान के अलावा तो कोई डेफिनेशन नहीं होनी चाहिए थी हमारी। सो अगर कुरान पाक ने ऐसे बंदे को इस डेफिनेशन, करंट डेफिनेशन में जो इस वक्त डेफिनेशन दी गई, ऐसे बंदे को फिल्म का, अपनी फिल्म का हीरो बना दिया कि जिसमें वो कुछ ना भी करके हीरो है, तो फिर कौम तो तबाह होगी होगी।
तबाह।
सो, किसी और ऐवानों के अंदर, किसी भी ऐवान के अंदर वो कस्टोडियनशिप की लेबलिंग ना ही ओनरशिप लेने की किसी ने जुर्रत की, ना ही करेगा। ये कस्टोडियनशिप की ओनर, ये कस्टोडियनशिप है, ये हमने मस्जिद को दी और सही दी है, मस्जिद ही के पास होनी चाहिए। मगर उसको पता ही नहीं है कि वर्ल्ड व्यू इस वक्त किन ताकतों के अंदर आज शकंजे में हम, बड़ा मसला क्या है, मैक्रो लेवल पे देखना कैसे था, सिस्टम्स की डेफिनेशन क्या थी, इंडिविजुअल का रोल जो है वो उसी आर्कीटाइप के अंदर फिट होता है। सो, माँ बाप का भी ये काम होता है कि वो उस असली हीरो की आर्कीटाइप को रेजरेक्ट करें, सीधा खड़ा करें कि भाई ये इसके अलावा तो विलन है। अगर एक इंसान को अपना आप विलन ही ना महसूस हो और रिमोर्स ही ना हो तो फिर आप देख लें, फिर पार्लियामेंट हाउस से लेके आलू की रेड़ी वाला भी हर चीज जस्टिफाई कर जाता है और अपने आप को पता नहीं किस दिलासे में सुला देता है कि मैंने ठीक काम किए, क्योंकि वो आर्कीटाइप जो है ना वो करप्ट कर दी गई है। वो सिर्फ और सिर्फ लाखों मस्जिदें अल्लाह ताला ने तोहफे में दी हैं हमें, ये तुक्के तो नहीं अल्लाह के यहाँ। तो अगर ये आवाज़ उधर से लगती कि भाई ये ये है डेफिनेशन और ये इस वक्त की सिचुएशन है दुनिया की, इसमें ये तीन चार काम है, का पास होता है या फेल होता है बात की बात है, तेरी एफर्ट जो है ना वो इन ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर मेजर की जाएगी। So this is this is the only thing that I actually, मैं जिस बारे में सबसे बड़ा कंप्लेनेंट हूँ कि हमारी स्कॉलरशिप ने, ऑर्थोडॉक्सी ने उस बंदे को भी हीरो डिक्लेयर कर दिया जो कुछ ना भी करे, हक और बातिल की लड़ाई में वो बेशक स्पेक्टेटर होकर देख भी रहा हो तो उसको हीरोइज्म का दर्जा किसने दे दिया? How dare he become the hero?
Sahil भाई, एक एक इज्तिमाई मिजाज का डेकेडेंस बहुत बड़ा है। अल्लामा इकबाल इस शहर में हर साल अपनी एक नज़म पढ़ते थे। उनकी एक नज़म जो है पच्चीस के उन्नीस सौ पच्चीस छब्बीस के ज़माने में उन्होंने पढ़ी थी रसालत मआब के हजूर। उसमें आखिरी शेर था कि मगर मैं नज़र को एक आबगीना लाया हूँ, तरसती है तेरी उम्मत की आबरू इसमें, तराबलस के शहीदों का है लहू इसमें। और जब उन्होंने तराबलस के लफ्ज़ बोला था तो चीखें निकल गई थी पूरे मजमे से, जो उसको हज़ारों का मजमा था और लोगों को पता था तराबलस कहाँ है और वहाँ जंग बल्कान में बीत क्या रही है लोगों के ऊपर। हालत यह है कि मैंने अपने बचपन में देखा है कि दो मामलात ऐसे थे जिसमें कौम को किसी लीडरशिप की ज़रूरत नहीं होती थी रिएक्ट करने के लिए, एक फ़लस्तीन और दूसरा कश्मीर। हज़रत बल के दरगाह से मुँह मुबारक चोरी हुआ था, लोग सड़कों में खुद ब खुद निकल आए थे, किसी मौलवी की ज़रूरत नहीं थी। अब गज़ा पे हुआ है, बदकिस्मत हम हैं कि तीन जुलूस निकले हैं गज़ा की कंडेमनेशन में, तीनों जमातों के अलहदा अलहदा जुलूस निकले हैं। आप सोचें, तहरीक लब्बैक का अलहदा है, जमात इस्लामी का अलहदा है, जमीयत उलमा इस्लाम अलहदा है, यानी यहूदियों के ख़िलाफ़ भी जो कौम हम इकट्ठी नहीं हो पा रही और ये हालत हमारी होगी। अब आप क्या समझते हैं?
अच्छा Sahil भाई, आप भी इस पर ज़रा कमेंट कीजिएगा। खलील साहब, इस मौजूदा सूरत हाल में जो जिस पर गुफ्तगू हो रही है, फिर हमें पाकिस्तान में भी और बाहर भी मजहबी और सियासी सतह दोनों जगह पर क़यादत का फुकदान है।
ऑफ कोर्स फुकदान है। आप जब भटके, आप भटकते क्या कब हैं? जब आपका राहरू ना हो आपके पास, तो आप बे बगैर राहरू के आप आप मंजिल की तरफ जा रहे हैं, आपको तो पता नहीं है ये रास्ता जो जिस पर चल रहे हैं ये मंजिल की तरफ जा भी रहा है कि नहीं।
हम्म
आप ये मेरे नए नई नस्ल के बच्चे के पास के पास आपने उसको अंग्रेज़ी करिकुलम दिया है, उस सिचुएशन के अंदर जब वो सवाल करेगा आपसे, आपके पास कौन है जवाब देने के लिए?
हम्म
कौन सा रास्ता है जो बताएंगे ये ठीक है, ये मंजिल की तरफ जा रहा है?
हम्म।
हमारी तो हिम्मत औकात ही नहीं। आप सिर्फ you can make them shut up, shut up करने से अब वो संभलने वाला नहीं है। वो हमने मुंह बंद कर लिए थे, वो नहीं मुंह बंद करने वाला, वो आपसे हिसाब लेने वाला है।
सही,
चौधरी साहब, फिर हिसाब लिया जाएगा तो मामला आगे बढ़ेगा।
वाह वाह।
देखें, हिसाब किताब में अगर इसलाह का पहलू निकलता हो तो ज़रूर करना चाहिए, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि हमारे रिलीजियस स्कॉलर और हमारे पॉलिटिकल इंटेलेक्चुअल्स की अहलियत के ऊपर सवालिया निशान है। क्या इसको ब्रिज करने के लिए किसी ने कोई रोल अदा किया है? क्या इन फासलों को, पाटों को कम करने के लिए सोसाइटी के किसी सेगमेंट ने काम किया है? देखिए, सोसाइटियों में बुराइयां भी होती हैं, खामियां भी होती हैं, कमियां भी होती हैं, लेकिन सोसाइटी के रोल मॉडल्स जो होते हैं ना, वो लोग बनते हैं जो इन गैप्स को फिल करने में कामयाब हो जाते हैं।
हम्म।
तनकीद करना बहुत आसान काम है, खामियां तलाश कर लेना बहुत ही आसान है, इन खामियों को दूर करने के लिए काम करने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि आज कौम के नौजवानों को, बच्चों को, आने वाली नस्लों को अगर हमने बचाना है तो हमारे इंटेलेक्चुअल्स को, हमारे स्कॉलर्स को, जिनको इन चीज़ों का एहसास है, जिन्हें ये अदराक है कि हमारा रिलीजियस स्कॉलर, हमारा पॉलिटिकल लीडर, इतना बड़ा जो गैप है, इसको कैसे फिल किया जा सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर हम इस पर काम करें, बात फिर वही तरबियत की तरफ आती है। हम वो तबका पैदा करने में नाकाम रहे हैं जो इन दो बड़ी नाकाम फोर्सेस के दरमियान ब्रिज बन सकता। बदकिस्मती से ये दोनों नाकाम हैं, दोनों अपना अपना काम नहीं कर सके, सियासतदान अपना काम नहीं कर सके और रिलीजियस स्कॉलर अपना काम नहीं कर सका। पाकिस्तान में दीन की जो हालत है, नमाज हम पढ़ते हैं, अमल हम नहीं करते हैं। हम अभी जैसे Khalil-ur-Rehman Qamar साहब रमज़ान की महंगाई का जिक्र कर रहे थे, हम मुसलमान हैं, हमें पता है ज़ख़ीरा अंदोज़ी हराम है, लेकिन हम पूरा साल उसकी प्लानिंग करते हैं कि हमने ज़ख़ीरा अंदोज़ी कैसे करनी है।
लेकिन करते हैं।
रमज़ान के लिए।
हम कहते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि झूठ हर बीमारी बुराई का आगाज़ है, और हम अपनी ज़िंदगी में सच के अलावा सब कुछ करते हैं, यानी हम अपने नबी के बताए हुए रास्ते पर अमल नहीं कर रहे हैं।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम्म। हम्म।
तो अगर इन चीज़ों को कोई फिल करने के लिए आगे नहीं बढ़ेगा तो फिर ये बेहतरी पैदा नहीं हो सकती, और इसमें कामयाबी का भी मुझे कोई इम्कान नहीं है। I am sorry, मैं मायूस नहीं हूँ, लेकिन हम जहाँ आगे हैं ना, अब यहाँ पर तबाही और बर्बादी के बाद ही उठा जा सकता है, यहाँ से किसी को उठाना मुमकिन नहीं रहा।
हम्म।
अगर हम यहाँ से किसी को उठाएंगे वो कोई अल्लाह ही मुजाहिद भेज दे तो उठा लेगा, वरना हालात नहीं रहे कि हम कौम को यहाँ से उठा लें। इस पस्ती में गिरी हुई कौम जिसको आज भी ये एहसास नहीं है कि वो क्यों गिर गई है,
हम्म
हम्म
क्यों तबाह और बर्बाद हुई है। तो वो ठीक है, रिलीजियस स्कॉलर की जिम्मेदारी है, पॉलिटिकल इंटेलेक्चुअल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
हम्म
भाई मेरी अपनी क्या जिम्मेदारी है? मेरे अपने घर में मैं अपनी बहन के हकूक नहीं देता, अपनी बहन के हक पूरे नहीं करता, अपने घर वालों के ख्याल नहीं रखता, अपने नेबर का ख्याल नहीं रखता, अपनी सोसाइटी का ख्याल नहीं रखता हूँ, नबी के किसी असूल को नहीं मानता हूँ।
हम्म
जिम्मेदार मैं रिलीजियस स्कॉलर को जानता हूँ, मैं रिलीजियस स्कॉलर के बाद पॉलिटिकल लीडरशिप को मानता हूँ। मैंने अपनी सोसाइटी क्या की? मैं अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम हूँ। मैं अगर खुद दुरुस्त हूँ, मैं अपना घर ठीक कर लूँ, अपनी बहन को ठीक कर लूँ, भाई को ठीक कर लूँ, अपने हकूक पूरे कर लूँ और वो उनको ये तरबियत दे दूँ कि वो ये चेन आगे बढ़ा लें, तो शायद बेहतरी पैदा हो जाए।
हम्म हम्म
सोचने से नहीं होगी, अमल करना है और हर किसी को उसका आगाज करना है।
ये बिल्कुल सही बात की है।
हाँ।
अल्लामा इकबाल की ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा वाक़या है इसके अंदर। अल्लामा इकबाल ने एक दफ़ा अपने दोस्तों से कहा कि मेरे एक सवाल का जवाब एक साहब लेके आए हुए हैं और वो वहाँ पर ठहरे हुए हैं दाता साहब की मस्जिद में, तो चलना है। इकबाल सुबह सवेरे उठ जाते थे, हुक्का वुक्का लगाया, गपशप लगाई, नहीं गए। कुछ तीन चार दिन के बाद वो साहब आए और उन्होंने कहा तुम्हारा साहब तो नहीं आता अली बख्श से, ये उसको चिट पे ये शेर है, उसका जवाब है।
हम्म
वो शेर मौलाना रूम का था जो उन्होंने बाद में एक जगह अपनी नज़म में भी लिखा है कि हर बिनाए कोहना का बादा कुनत अव्वला बुनियाद रा वीरां कुनत। अगर तुम चाहते हो कि इस इमारत को दोबारा सही तमीर करो, पहले इसको बुनियाद से गिराओ।
तो बुनियाद
ये इस काबिल नहीं है कि इसके ऊपर आप दोबारा उस्तवार किया जा सके। ये अब छिपकियाँ लगा के और इससे नहीं, बहुत बिल्कुल ठीक भाई, एक दफ़ा इसको गिरा के असर नौ इसको तामीर करना पड़ेगा नए इकदार और वैल्यूज़ के।
बिल्कुल ठीक बात।
एक Sahil साहब आपका भी को खलील साहब इसी पे कमेंट आप ज़रा कीजिएगा कि अब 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 मज़ीद गिरना है।
मैं इनकी इस बात से डर रहा हूँ, बात सौ फीसद ठीक है, मैं इस बात से डर रहा हूँ कि इस गिर कर दोबारा बनने में
हम्म।
हम्म
हाँ
हम फिर कोई एक सुकूत पैदा ना कर दें।
अल्लाह
अल्लाह
अल्लाह तो नहीं चाहता ना, अल्लाह ने तो हमेशा ब्लेसिंग की, अभी भी तक
वाह
सही,
हम्म
चल रहे हैं आप जैसी कौम चल रही है, छिहत्तर साल गुजार लिया आपने, तो अल्लाह ने तो कुछ बुरा नहीं किया, बुरा तो हमने किया
हाँ
हमने
बिल्कुल बिल्कुल
हुआ है और वो बोया काट रहे हैं हम।
सही बात,
हम्म।
ये सारे केस अल्लाह पे डालने बंद कर दीजिए।
बिल्कुल सही बात।
अब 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 अगर ज़रा वो काम बहुत सारे लोग नाकाम हैं लेकिन सुरीले सुरीले भाई तो कामयाब हैं, इनको शामिल किया जाए।
जी जी, Eid का मौका है। हाँ जी हाँ जी, Eid का मौका है और
क्या सुरीले भाई सुनाना है सबसे पहले?
खलील साहब का लिखा हुआ कलाम और उन्हीं की नज़र में कर रहा हूँ।
वाह
लो जी करें।
मेहरबानी है,
वाह जी वाह।
माशाअल्लाह।
मेहरबानी।
भूल जाने का हुनर मुझको सिखाते जाओ, जा रहे हो तो सभी नक्श मिटाते जाओ। चलो रस्मन ही सही, मुड़ के मुझे देख तो लो, तोड़ते तोड़ते ताल्लुक को निभाते जाओ। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए, कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए। फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए। मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू, मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो। ये दुनिया नहीं है मेरे पास तो क्या, मेरा ये भरम था मेरे पास तुम हो। मगर तुमसे सीखा मोहब्बत भी हो तो दगा कीजिएगा, मुकर जाइएगा। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए।
तेरा हाथ कल तक मेरे हाथ में था, तेरा दिल धड़कता था दिल में हमारे। ये मखमूर आंखें जो बदली हुई हैं, कभी हमने इनके हैं सदके उतारे। कहीं अब मुलाकात हो जाए हमसे, बचा कर नजर को गुजर जाइएगा। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए। देरे ना देरे रे ना देरे ना देरे ना। जीना है तेरे लिए, जीना है तेरे बिना, जीना है तेरे बिना, जीना है अब मुझको तेरे बिना।
वाह वाह,
वाह क्या खूब, माशाल्लाह माशाल्लाह। Eid का मौका है तो Eid पे कोई याद आते हैं आपको, रिश्तेदार या कोई करीबी चाहने वाला?
हाँ, अब्बा याद आते हैं, अम्मी याद आती हैं, बहुत याद आती हैं। और अब्बा बनने का जो गम है वो ताज़ा हो जाता है।
हम्म <laughs>
वो जब जब तक थे तो मौजे ही मौजे थे, एंजॉय किया करते थे। जब उनसे मांग तांग के खाया पिया करते थे तो उसमें तसल्ली बड़ी थी।
हम्म पुरानी यादें,
अब जितना भी कमा लो हम किसी को खुश नहीं कर पाते।
क्या बात कर दी। दो साल जो अभी पिछले गुजरे, <coughs> आपने कहा कि कोई ख़ास अच्छी Eid नहीं गुजरी, लेकिन दो साल पीछे और हम चले जाते हैं तो कैसी ईदें थी?
बेहतर थी, बहुत बेहतर थी। महंगाई का ये तूफ़ान नहीं था। देखिए, मैं जहाँ तोल रहा हूँ इसको तोलने के लिए तो हमारे पास बहुत सारे मकाम हैं और वो सही फरमा रहे हैं, वो उन्नीस सौ पचासी से इसका हिसाब किया जा सकता है। लेकिन वो चश्मे ज़दन में ये वाली हालत की जाएगी, इसका तो तसव्वुर ही नहीं था
बिल्कुल बिल्कुल
कि आप इस तरह तलपट कर देंगे पूरे माशी निज़ाम को और लोगों की अर्निंग पावर को कि वो तबाही के उस झूले में बैठ जाएंगे या जहाँ से उनको उतारना नामुमकिन है इस वक्त। और इनके पास कोई, हमारे पास कोई माशी प्लान नहीं है। मैं हैरान होता हूँ इनके माशी स्लोगन सुन के। नथिंग, बोरिंग बोरिंग बोरिंग। उधार उधार पर कब तक आप कौम बनने की कोशिश करते रहेंगे? इम्पॉसिबल। फिर इसी तरह गज़ा के वाक़यात होते रहेंगे और आप गीदड़ की तरह मुंह छुपा कर, क्या मैं बोलूँ, चालीस हज़ार लोग आपके शहीद हो गए यार,
बिल्कुल सही बात। बिल्कुल बिल्कुल।
ये तो
दो ढाई हज़ार। मैं उन पे भी सख्त खिलाफ हूँ कि वो जो मारे गए थे, वो जो ट्विन टावर जब गिरा था, आपने पूरी दुनिया में तबाही मचा दी थी उसके बदले में।
हम्म।
बावन लाख
हाँ, लेकिन चालीस हज़ार लोग शहीद हो गए हैं और बच्चे हैं इतने। मैं पता नहीं वो सही है पिक्चर, अभी एक तस्वीर आई हुई है जिसमें एक कुत्ता एक मरे हुए बच्चे को
हम्म
जी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से लेके अब तक।
दबोच के जा रहा है। यार कहाँ वो जो इंसानियत के दर्स दे रहे हैं, वो जो हमें अहिंसा पढ़ा रहे हैं, कहाँ है उनकी गैरत? अल्लाह अकबर, या रब्बुल मशरिक़ैन, या रब्बुल मगरिबैन।
हम्म।
और यह साहब, चूँकि तकलीफ़ दे पहलू तो है जिस पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं और यकीनी तौर पर आंखें भर आती हैं ये गुफ्तगू करते हुए, बातें करते हुए। खलील साहब भी उसी कैफियत से गुज़रे, लेकिन चूँकि लोग जानना चाहते हैं कि Orya Maqbool Jan साहब की ईदें कैसी गुजरती थी इस तकलीफ़ दे
कैसी Eid मनाते हैं?
देखिए मैं बताऊं, एक तो खैर सूरत हाल बड़ी, एक तो जो है ना कि बचपन जो है ना कितना भी गुर्बत में गुजरा हो ना, बहुत खूबसूरत।
हालात से पहले। हम्म।
बचपन तो बचपन, बिल्कुल।
मैं मैं बहुत कसमपुरसी वाली
हाँ जी।
हम्म।
ज़िंदगी बचपन की गुजारी, बहुत ही। अब मैं सिंपल बता दूं, एक कमरे के घर में हम आठ लोग बहन भाई रहते थे, लेकिन उसके बावजूद बहुत खूबसूरत, बहुत था।
हम्म। खूबसूरत।
वैसे भी दौर भी ज़बरदस्त था, सुकून भी इतना था, इत्मीनान भी इतना था, सब।
हम्म।
ये पता है क्या मसला है, हमें कुछ इज्तिमाई खामोशियों की सज़ा मिलती है।
या
पाकिस्तान अकेला नहीं, आप सोच सकते हैं कि जिस वक्त हॉस्पिटल पे अटैक हुआ है और उनको घेरा दे दिया गया, तो एक डॉक्टर ने एक मैसेज भेजा व्हाट्सएप कि हो सकता है कि जब ये मैसेज आपको मिले तो हम जिंदा ना हों।
अल्लाह
और टेन डाउनिंग स्ट्रीट पे जिस औरत ने वो पढ़ा है, उस औरत ने वो पूरा मैसेज नहीं पढ़ सकी। वो
अल्लाह अल्लाह।
ये हालत पाकिस्तान में, इंडोनेशिया में, मलेशिया में, ईरान में, इराक में, सऊदी अरब में, उर्दन में, मिस्र में किसी जगह नहीं आई।
देखिए, बहसीत कौम इकबाल कहते हैं कि फितरत अफराद से अगमास भी कर लेती है, नहीं करती कभी मिल्लत के गुनाहों को माफ़।
मिल्लत।
मैं और आप जो है क़यामत के अल्लाह फरमाते हैं कि फ़ाती जो अमल क़यामत फ़रदा, अल्लाह कहता है मैं हर बंदे को कुल्लुहुम आती जो अमल क़यामत फ़रदा, हर बंदे को तने तना बुलाऊंगा। क़यामत में मेला नहीं लगा होगा। ये हमने मौलवी ने बताया हुआ कि सारी दुनिया इकट्ठी होगी और ये वो, ना ना, कुरान कहता है बेटे का हिसाब बाप के सामने नहीं लिया जाएगा, बाप का बेटे के सामने नहीं। लेकिन कौमों का अल्लाह कहता है मैं इधर ही इधर ही इधर यहाँ पर तुम लोगों का हिसाब कर। और हमारे साथ वही हो रहा है।
बहुत बड़ी जिम्मेदारी है।
और आप सोच सकते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से लेके अब तक जितनी भी जंगें हुई हैं, किसी जंग में इतनी परसेंटेज बच्चों की नहीं मारी गई जितनी इस पर इस पर इसमें मारी गई
हम्म,
हम्म।
किसी।
बिल्कुल
और आप सोचें कि सत्रह किलोमीटर का बॉर्डर है मुसलमान मुल्क का, मिस्र का रफा बॉर्डर जो है, किसी एक मुसलमान मुल्क ने इसको नहीं कहा ये बॉर्डर तो तुम तो खोलो यार, तुम तो मुसलमान हो। आपको पता है वो उनके, मैं तो वो, वो देखी हुई जगह, उन्होंने सुरंगें खोदी हुई हैं और उन सुरंगों में से बेचारे घिसटते घिसटते आते हैं, चार रोटियां पकड़ के ले जाते,
अल्लाह अल्लाह,
अल्लाह।
अपना जख्मी छोड़ के चले जाते हैं, इसको तुम इलाज कर देना यार। मतलब ये ये Eid है और इस Eid को मनाने का कोई हक हमें है?
अस्तगफिरुल्लाह।
जी चौधरी साहब,
Eid पे गुफ्तगू करना बड़ा मुश्किल हो गया है, मौजू बिल्कुल मुख्तलिफ तरफ आप लोग ले गए हैं, लेकिन Khalil-ur-Rehman Qamar साहब ने नाइन इलेवन का वाक़या याद दिला के मुझे माजी में फेंक दिया है और आज के हालात को समझने के लिए हमें अब नाइन इलेवन में वापस जाना पड़ेगा और उस दिन से लेके आज तक अफ़गानिस्तान से शुरू हों, इराक़ पे चले जाएं, ईरान पे चले जाएं, शाम पे चले जाएं, लीबिया पे चले जाएं और अब गज़ा पे चले जाएं।
आपकी बचपन की ईदें। हम्म।
लेकिन इससे थोड़ा सा पहले, अब से चंद साल पहले मकबूज़ा कश्मीर में जो कुछ हिंदुस्तान ने मकबूज़ा कश्मीर के मुसलमानों के साथ किया, क्या आज पूरी दुनिया का मीडिया कहीं बयान कर रहा है कि मकबूज़ा कश्मीर के मुसलमान आज किस हालत में हैं?
ओ यस,
क्या हमें पता है? हम तक कोई रसाई है इंफॉर्मेशन की? गुजरात में जो कुछ मुसलमानों के साथ हुआ था, मैं इस बात पर बहुत मुझे मलाल भी है, कहने को दिल भी नहीं करता, लेकिन खुदा की कसम मुझे ये लग रहा है कि गज़ा पेशबंदी है मुसलमानों के लिए हिंदुस्तान में या कहीं पे और। और ये एक तजर्बा गाह के तौर पे उन्होंने गज़ा में मुसलमानों की बेहुसी और मुसलमान हुक्मरानों की बेगैरती को देखा है कि ये कितने की बेगैरत हैं कि ये अपने लोगों को अपनी आंखों के सामने मरते हुए देखते हैं। क्या कोई निकलता है, कोई बोलता है, किसी का ज़मीर जागता है, कोई कह सकता है आज ये जो हम पचास साठ पचपन सत्तर पता नहीं कितने मुसलमान मुल्क है नाम के, कि कोई एक जिसका ज़मीर जागा हो, जिसने ये कहा हो कि हम खड़े हैं उनके साथ, मरेंगे भी साथ, लड़ेंगे भी साथ, बचाएंगे उनको, कोई नहीं, सिर्फ सियासी बयान दे रहे हैं। सफारती ताल्लुकात महफूज होने चाहिए, दुनिया अमन का गहवारा होना चाहिए उस दिन तक जब तक
हम्म,
सफारती आदाब
मेरी बारी नहीं आ जाती।
हाँ
सफारती सफारती
याद है, उन्होंने सलाउद्दीन अयूबी से लड़ने के लिए
जी हाँ, हाँ,
रिचर्ड शेरदिल को इंग्लिस्तान से बुलवाया था।
हाँ, ये बाइकआउट भी यूरोप ने किया है। आप देखें, उन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया है। आप खुद सोचें कि यहूदी सबसे पहले निकले हैं ब्रुकलिन के और उन्होंने कहा not in our name, लेकिन हम हमारी हालत बिल्कुल एग्जैक्टली, मैं सही कहता हूँ, बेहिस्सी, तबाह बर्बाद। और रोज आज भी कल भी अभी तक गज़ा पे बॉम्बिंग जारी है और इतना बीस लाख बीस लाख लोग।
दो मिलियन बीस लाख हैं सा, Sahil साहब।
बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात,
और जिस तरह से यहाँ पर बात हो रही है रमज़ान ट्रांसमिशन में आ, बहुत वाज़े अंदाज़ अंदाज़ में वाज़े अल्फाज में यहाँ पर गुफ्तगू होती रही है रमज़ान का समा में। आपको लगता है कि वाकई वो जो एक काविश है कि लोगों को कम अज़ कम इस मकसद, ये जो अजीम मकसद है, इसके ऊपर आना चाहिए।
बिल्कुल।
आज गो के हम Eid का प्रोग्राम कर रहे हैं, लेकिन Eid के प्रोग्राम में भी फ़लस्तीन का मसला, मुसलमानों का जो इत्तेहाद किसी भी जगह पर नहीं है, अपनी अपनी डगर पे अलग अलग रास्तों पे चले जा रहे हैं जो ममालिक हैं उम्मा के हवाले से। तो ये बात हो रही है, इसका मतलब ये कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं तो बे आ, निकल रहे हैं उस तरफ। जैसे चौधरी साहब ने कहा कि ये तो एक तजर्बा गाह भी हो सकती है।
नहीं सर, हंड्रेड मिलियन परसेंट करेक्ट बात है चौधरी साहब की कि ये इन्होंने चेक किया है कि बड़ा मार्का किधर किया जाए, क्योंकि छोटे मार्के से लैब टेस्टिंग की जा रही है कि हम वाकई कितने बेगैरत हो चुके हैं। और जिन जिन जगहों, जिन जिन ऐवानों से आवाज़ आनी चाहिए थी कोई मोबिलिटी की या कोई करंट, तो वो तो नहीं आई। तो उसके बाद अब क्या यहूदी साजिश, तो क्या अमेरिका का वर्ल्ड ऑर्डर, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं रही। तो वाकई सही कह रहे हैं चौधरी साहब आप। इंडिया मैं भी ऐसे ही देख रहा हूँ, दलित मूवमेंट जैसे ही डाउन होती है तो मुसलमानों की कत्लेआम दोबारा से शुरू होने का पूरा पूरा प्लान तैयार है। होगी नहीं होगी अल्लाह को पता है, मगर हम पता नहीं किस उसमें। मेरे अब्बा जी का ही एक शेर है कि बहुत ही खुश है ज़माना उदास होकर भी, बहुत ही खुश है ज़माना उदास होकर भी, हिस्सों का कहत है कितना हवास होकर भी।
हो गया।
हजार कर्ब हैं पर करबला नहीं कोई, हजार कर्ब हैं पर करबला नहीं कोई, हुसैन कोई नहीं इतनी प्यास होकर भी।
करबला।
वाह वाह
हाँ।
वाह वाह
वाह वाह सुभान अल्लाह।
ये ये तजर्बा किया है उन्होंने, और ये तजर्बा मैं वो दिन याद है मुझे, एक रमज़ान से कोई महीना पहले, दो तीन हफ्ते पहले मैं और चौधरी साहब की मुलाकात का वो दिन जिसमें हमने ये जो प्लान बनाया था, और मैं भी मायूस ही हूँ, I swear, मैं उस वक्त भी उसी नाइलिज्म में था, और चौधरी साहब की अल्लाह ताला इस्तिकामत दे, उन्होंने वो एक झटका दे के कहा कि ऐसे नहीं हिम्मत हारनी, कुछ प्लान तो बनाएंगे ना, हमसे तो सवाल होगा इसका। तो I think if नीयत ठीक थी अल्हम्दुलिल्लाह, और ये पच्चीस छब्बीस दिन के अंदर जो चेंज मैं देख रहा हूँ, I hope आप लोग भी देख रहे हैं SAMAA TV के इंडिकेटर्स के ऊपर। मैं तो रोड पे होता हूँ हर वक्त, यूनिवर्सिटी कॉलेज में ट्रैवल पे होता हूँ। It's a major transition जिसकी, और वो भी अठारह और तीस साल के बीच के लड़के लड़कियों में।
हम्म।
I am sure ज़्यादा उम्र के लोगों में भी वो ज़ाहिर नरम दिली तो होगी, तो फील हुआ, मगर मोबिलिटी सिर्फ यूथ से आती। सो ये जिस लेवल की पेनिट्रेशन हुई है, अल्लाह ताला कामयाब करे, अल्लाह ताला इसका अजर दे। चौधरी साहब, I am in debt of you, I owe you for believing in this, and the way you believed in this thirty days of Ramadan has really paid off. मेरे पास काफ़ी सारे इंडिकेटर्स हैं, सोशल मीडिया पे हमारे ग्रुप्स हैं, thousands of people are coming in, thousands, कि ऐसे काम नहीं होगा, we need to have those objectives lined up. तो करंट तो है, अभी मरे नहीं हैं हम, मगर बात वही है कि जब तक वो जो अमल का लफ्ज़ है ना, अमल का लफ्ज़, साइकोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट ये करना पड़ेगा कि अब हम तमाम बड़े लोगों को, बड़े का मतलब है उम्र में बड़े लोगों को, लड़के लड़कियों को अमल का लफ्ज़ रिप्लेस करके कुर्बानी के लफ्ज़ में डालना पड़ेगा कि अब अमल नहीं, अब हमें कुर्बानी करनी पड़ेगी। अब अपनी सेल्फ सेक्रीफाइस के ऊपर आओ, अपनी इस अना को कुर्बान करो, अपने माल को लगाना शुरू करो अपने, ताकि हम, क्योंकि अमल के लफ्ज़ से काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि उन उस तरफ ले जाती हैं जो सेल्फ सेटिस्फैक्शन में होती है कि मैंने आज नमाज पढ़ ली, मैंने you know गरीबों को खाना खिला दिया, so on so forth. Basically वो एक ऐसी चीज़ है कि जो और जैसे आपने कहा ना कि जब इज्तिमाई तौर के ऊपर कौम खामोश होती है तब असल में बड़ा मसला होता है। ये डॉक्टर इसरार ने भी अहादीस की रोशनी में ये बात बड़ी क्लियरली बताई थी ना कि वो दिन याद करो कि जिस दिन तुम्हारी नमाजें और रोज़े तुम्हारे ही मुंह पे मारे जाएं, कि तुम्हें असल में काम क्या दिया था और तुमने ये काम करके अपने आप को सेटिस्फाई कैसे कर लिया। तो वो वही डेफिनेशन ही हैं। सो इस महीने में मैंने न्यूट्रल इंडिकेटर्स के ऊपर देखा है। I hope Chaudhary साहब आपने भी देखा हो कि ड्रिफ्ट देखने को आई, मेजर सेंटिमेंट चेंज, बल्कि जो वन टू इंडिकेटर्स मेरे सामने आए वो ये कि हमें तो पता ही नहीं था कि किस तरीके के गिलाफ पड़े हुए हैं हमारे इस डेफिनेशंस के ऊपर। बेशक काफ़ी सारे रिस्क लिए हैं हमने। चौधरी साहब आपने सबसे बड़ा रिस्क तो मुझ जैसे बंदे को स्क्रीन पे लाने के लिए है, मगर ये risk I think is paying off. I can see that. I hope अल्लाह ताला।
Sahil साहब चौधरी साहब से ले लें ज़रा कमेंट, ये इन्होंने ये रिस्क कैसे लिया
इस
जी आप
चौधरी साहब?
अच्छा देखिए, मैं आज ना मैं फॉर्चुनेटली तीन मेरे पास ऐसे लोग आज मौजूद हैं यहाँ पे, Sahil Adeem, Khalil-ur-Rehman Qamar और
क्या कहेंगे इस हवाले से?
और या साहब।
Orya Maqbool Jan, जो सत्तर से अस्सी सेकंड में वो कह देते हैं जो नौजवानों के अंदर बिजली बन के ज़िंदगी के आसार पैदा कर देता है। और आप यकीन माने कि मैं इस बात का बिलीवर हूँ कि कौम इसी तरह के चंद लोगों की मुंतज़र है जो अपने चंद फिक्रे चंद लम्हों में इस कौम को जगाने की वजह बन जाएंगे। और यकीन माने ये कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, लेकिन हमें हौसला करना है और हमें अपनी इस ज़िम्मेदारी का एहसास करना है कि हमें उठना है, ज़िंदों में शुमार करना है और अपने आप को मुर्दों से निकाल के अगली कौम को ज़िंदा करने पर काम करना है। और ये आ, आ, मैं अपना ही जवाबदेह हूँ, मैं Orya Maqbool Jan का जवाबदेह नहीं हूँ, Khalil-ur-Rehman Qamar का भी नहीं हूँ, Sahil Adeem का भी नहीं हूँ, लेकिन मेरा ये फ़र्ज़ ज़रूर बनता है कि अगर मेरे पास ऐसा प्लेटफॉर्म मौजूद हो जहाँ मैं लोगों को जगाने के लिए कुछ कर सकूँ, अगर ना करूँ तो मेरे से बड़ा मुजरम कोई नहीं होगा। तो मैं ये समझता हूँ कि इन सब लोगों को भी ये नब्बे सेकंड जो हैं अपनी ज़िंदगी के दिन में किसी ना किसी लम्हे इनका एक पैगाम मिलियंस एंड मिलियंस लोगों को ज़िंदा लोगों में शुमार करने की वजह बनेगा।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
बिल्कुल।
लेकिन इन्हें बहुत यकसू होना है, बहुत एहतियात के साथ आगे बढ़ना है। कौम को मरवाने की तैयारी नहीं है, कौम को ज़िंदा करना है, कौम को अपने हकूक और उसके साथ साथ कैसे जीतना है, इस तरह आगे बढ़ने के लिए तरबियत देने की ज़रूरत है।
इंशाअल्लाह।
और ये लोग कर सकते हैं, ये तीन लोग भी काफ़ी हैं। ये तीन तीन लाख तीन करोड़ और तीस करोड़ हो जाएंगे। आगाज़ तो करें। और ये Sahil Adeem यकीन माने कि आपको बहुत कम अंदाज़ा है, मुझे बहुत ज़्यादा अंदाज़ा है इस अट्ठाईस दिन का।
नहीं इनको बहुत लोग जानते, मोहब्बत करते
मैंने इन अट्ठाईस दिन में आपसे मुलाकात नहीं की, लेकिन मुझे इन अट्ठाईस दिन का अंदाज़ा मुझे है। आपको तो यह है ना जो पॉजिटिव पिक्चर नज़र आ रही है, जो झटके मैं महसूस करता हूँ मैं ही जानता हूँ, मैं उस पर रोशनी नहीं डालना।
नहीं वो मुझे भी
फीसद दुरुस्त बात की आपने।
और मेरा मकसद भी नहीं था यहाँ पे आज आने का, मैं सिर्फ ये Khalil-ur-Rehman Qamar और Orya Maqbool Jan से मिलने के लिए
सही कहना।
वो मुझे इनकी
आया हूँ। मेरा इस शो में मकसद भी नहीं था। हाँ
आपकी बात।
खलील साहब झटकों
इनकी बात पर मुझे मोहसिन साहब का शेर याद आ रहा है, कुछ मैं ही जानता हूँ जो मुझ पर गुजर गई, दुनिया तो लुत्फ लेगी मेरे वाक़यात।
हाय वाह क्या, वाह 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 वाह।
वाह वाह वाह।
खलील साहब ये जो झटके हैं आपके ख्याल में फिर ये आने ही आने हैं अब?
जी ठीक है, यानी कि
अरे तो क्या अगर हम झटके बर्दाश्त नहीं कर सकते तो इतनी इज्जत करवाने की क्या ज़रूरत है हमें?
हाँ
हाँ, घर से तो वैसे जलील होते हैं, बाहर भी हो जाते हैं। <laughs> क्यों और या
बिल्कुल ठीक बात।
बिल्कुल। देखो कुरान पाक की एक आयत है, कुरान
हाँ, ये झटकों के लिए तो देखिए,
हम्म
पाक की एक आयत है। जी सॉरी, आप करें।
सॉरी सर, नहीं नहीं सर, कुरान की बात आ गई तो मेरी क्या औकात।
इत्तकू फितनतन ला तुसीबू लज़ीना ज़लमू मिनकुम ख़ास्सा, तुम उस वबाल से डरो जो सिर्फ उन चंद लोगों पर नहीं आएगा कि जिन्होंने असल में जुर्म किए होंगे, बल्कि पूरी कौम पूरी कौम पे पूरी कौम पे आएगा, ये उन लोगों पे नहीं आएगा।
सर वालम अन्नल्लाह शदीदुल इकाब।
अल्लाह ताला हर ख़ास आम पे डालेगा।
हम्म
बिल्कुल
और उसकी बुनियादी वजह जो है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, आपने फरमाया कि अल्लाह किसी कौम पर उस वक्त तक अजाब नाज़िल नहीं करता जब तक उनमें एक आदत ना आ जाए कि वो
हाँ
सही बात,
बुराई को रोकने की कुव्वत और ताकत रखते हों और ना रोकें,
ना
ना रोकें।
फिर अल्लाह हर ख़ास आम पर अजाब नाज़िल करता है।
रोके, कोशिश भी ना करें, बिल्कुल सही बात।
हमारे यहाँ एक बात बड़ी सही है, Sahil साहब ने जो बात की है ना कि पब्लिक में एक चीज़ है, वो रोकना चाहते हैं, वो निकलना चाहते हैं, और उनकी जो इकबाल ने जो असल में इलाज दरियाफ्त किया बड़ा कमाल है।
हम्म
वो कहता है शबे पीछे खुदा बगरी स्तमज़ार, मैं रात को अल्लाह के सामने बड़ा रोया। मुसलमाना चरा ज़ारंद खारंद, मुसलमान इतने ज़लील ख्वार क्यों हैं? निदा आमद नमी दाने के कौम, आवाज़ आई कि तुम इस कौम को नहीं जानते। दिले दारंद, ये दिल रखती है, महबूब न दारंद, इसको महबूब मुयस्सर नहीं आ रहा।
वाह।
तो बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है, अल्लाह ताला इस कौम को महबूब अता करे और वो ये कौम ने तो कमाल कर दिया।
हम्म
मैं तो इस कौम का मोतक़िद हूँ, सच्ची बात है, मुझे इस कौम से कतन कोई गिला नहीं।
हम्म
अभी मैं रिसेंटली मोतक़िद हुआ हूँ।
हाँ जी हाँ जी हाँ, बहुत मोतक़िद, मैं बहुत मोतक़िद
<laughs> मैं रिसेंटली मोतक़िद हुआ
आप
हाँ जी हाँ बहुत, हाँ
हूँ। वो क्या चौधरी साहब की मेरा दिल कर रहा था लुकमा दे दूँ बीच में, कर ये कौम अभी मरी नहीं है, ये अकड़ गई है।
हाँ। <laughs>
<laughs>
तो चलिए गुजारिश है मेरी सुरीली सी आवाज़ में शाहान मुजफ्फर कवाल कुछ सुना दीजिए।
आफरी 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 आफरी। उसने जाना की तारीफ मुमकिन नहीं, हुस्ने जाना की तारीफ मुमकिन नहीं। आफरीन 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 आफरीन, तू भी देखे अगर तो कहे हम नशी। आफरीन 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 आफरीन, हुस्ने जाना की तारीफ मुमकिन नहीं, हुस्ने जाना की तारीफ। चेहरा एक फूल की तरह शादाब है, चेहरा एक फूल की तरह शादाब है, चेहरा उसका है या कोई महताब है, चेहरा उसका है या ताब है, चेहरा जैसे गजल, चेहरा जाने गजल, चेहरा जैसे चेहरा जाने गजल, चेहरा जैसे कली, चेहरा जैसे कंवल, चेहरा जैसे कली, चेहरा जैसे कंवल, चेहरा जैसे तसव्वुर की तस्वीर, चेहरा जैसे तसव्वुर की तस्वीर, चेहरा एक ख्वाब भी, चेहरा ताबीर भी, चेहरा एक ख्वाब भी, चेहरा जैसे कि चेहरा कहीं भी नहीं। माहरू माहरू महजबी महजबी, माहरू माहरू महजबी महजबी, माहरू माहरू महजबी महजबी, आफरी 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 आफरी, हुस्ने जाना की तारीफ मुमकिन नहीं, हुस्ने जाना की तारीफ मुमकिन नहीं। आप इस तरह तो होश उड़ाया न कीजिए, आप इस तरह तो होश उड़ाया न कीजिए, यूं बन सवर के सामने आया न कीजिए, काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, हमें जिंदा रहने दो, ऐ हुस्न वालो, काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, हमें जिंदा रहने दो ऐ हुस्न वालो। न छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं, न छेड़ो हमें, हम सताए हुए, बहुत जख्म सीने पे खाए हुए, खाए हुए। सितमगर वो तुम खूब पहचानते हैं, तुम्हारी अदाओं को हम जानते, दगाबाज हो तुम सितम ढाने वाले, दगाबाज हो तुम सितम ढाने वाले, फरेब मोहब्बत में उलझाने वाले, ये रंगी कहानी तुम्ही को मुबारक, तुम्हारी जवानी तुम्ही को मुबारक, हमारी तरफ से निगाहें हटा लो, हमें जिंदा रहने दो ऐ हुस्न वालो, काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, हमें जिंदा रहने दो ऐ हुस्न वालो।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जवानी उसी को मुबारक, तस्वुर है वैसे।
जी, जब ये कवाली सुना रहे थे Khalil-ur-Rehman Qamar साहब किसी और सोच में थे।
मैं अभी तक मुसलसल उसी जगह फंसा हुआ हूँ।
सही बात।
हम्म
Eid का दिन मनाने के लिए इस तरह के गाने तो सुने जाते थे, हम भी सुनते थे और शौक़ से सुनते थे, बल्कि मेरा तो एक हिस्सा फील्ड का इस तरफ भी है। लेकिन वही वो बात जो है वो तड़पा रही है कि क्या इन गानों को ऐन इस वक्त हम एंजॉय कर पाएंगे।
हम्म
और मैं दुआ करता हूँ कि अगली बार जब हम बैठे हैं, अल्लाह ज़िंदगी दे, तो हम सचमुच की Eid मना रहे हों।
आमीन, इंशाअल्लाह अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम खुशियों भरी Eid मनाएं।
और आप जब कहो कि Eid मुबारक तो हम आवाज़ बुलंद कहें खैर मुबारक।
बिल्कुल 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 जी।
नहीं, बिल्कुल ठीक कहा। वो वापस ज़ाहिर बात है, एक वक्त मौसीकी ऐसी चीज़ है जो आपको किसी बहाव में ले तो जाती है, लेकिन मैं तो काफ़ी अरसे से इस चीज़ को देखें, आप देखिए सात अक्टूबर से ये गज़ा की सूरत हाल है।
हाँ जी, हाँ जी।
और
सात अक्टूबर से गज़ा किया और जो चौधरी साहब कश्मीर का जिक्र कर रहे थे पाँच अगस्त
वो तो आप सोचे
अच्छा, मैं आज
दो हज़ार उन्नीस से
कितनी
कल कल मुझे कश्मीर
बिलखुसूस।
नहीं, वो वो छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस से है।
के, हाँ
अच्छा, वो उससे
वो नाइनटीन नाइन्टीज़ में।
कश्मीर में देखें, मैंने, आप सोचें, हम बयान नहीं करते, अहमदाबाद में इंडिया गया हूँ, अहमदाबाद से कोई बारह किलोमीटर के फासले के ऊपर एक इलाका है जोहापुर,
हम्म
जोहापुर जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा घेटो है। घेटो कहते हैं वो इलाका जिसमें यहूदियों को रखा जाता था, जहाँ ना पानी होती थी, ना बिजली होता था, ना गैस होती थी, ना सीवरेज होता था, ना स्कूल होते थे, ना कॉलेज। साढ़े सात लाख मुसलमान उस जगह पर हैं, इसलिए कि जो भी इंडिया से किसी जगह से निकलता है वो वहाँ जाके बैठ जाता है और प्रोटेक्टेड फील करता है। आप अहमदाबाद से निकलें, बिजलियाँ बिजली ख़त्म हो जाएगी, सड़क ख़त्म हो जाएगी, सीवरेज लाइन ख़त्म हो जाएगी, स्कूल की सूरत, हॉस्पिटल का। आप हैरान होंगे कि वहाँ पर आपको गाड़ी मिल जाएंगे ना अगर आप, तो आगे आपको टैक्सी वाला कहेगा वहाँ अगले रिक्शा ले लें या साइकिल रिक्शा ले लें। ये साढ़े सात लाख का घेटो इस दुनिया के नक्शे के ऊपर मौजूद है। ये एक और सबसे जो आप, मैं अक्सर औकात कहता हूँ, मैं औरंगाबाद गया, औरंगाबाद फोर्टी परसेंट मुसलमान हैं, इंडिया में बम्बई में थर्टी एट परसेंट मुसलमान हैं। आप सोचें कि मुझे उसने कहा कि आंखें बंद कर दें और सब, और जिस जगह से बदबू आना शुरू हो समझो मुसलमानों का इलाका शुरू हो।
अल्लाह अकबर, अल्लाह
यानी वो जो इकबाल ने कहा था ना कि मुल्ला को जो मस्जिद में सजदे की इजाज़त, नादान ये समझता है कि इस्लाम है आज़ाद, एग्जैक्टली वही कैफियत है वहाँ। और ये पूरे इंडिया के अंदर वो जो बात लोग आज बात करते हैं अबुल कलाम आज़ाद, जो अबुल कलाम आज़ाद के कहने के ऊपर तो वहीं गए थे ना वो लोग। मैं एक वहाँ इंडिया में एक जगह वहाँ गया तो मुसलमानों का काफ़ी सारा वो बड़ा मशहूर उनका मदरसा है। तो मैंने कहा हम जब यहाँ आए थे ना वेस्ट पाकिस्तान, तो हम तीन करोड़ की आबादी थी। आप जो लोग रह गए थे ना वो एक करोड़ सत्तर लाख थे। यहाँ से इस तीन करोड़ की ज़मीन से अल्लाह पच्चीस करोड़ को रिस्क दे रहा है। आप डेढ़ करोड़ आ जाते आपको भी मिल जाता रिस्क। वो हिजरत जो जिसके अंदर अल्लाह ने बरकत रखी हुई है ना, वो उसका तसव्वुर नहीं पूरे इंडिया अगले सौ साल तक कोई बंदा सोच नहीं सकता। मुसलमानों के अंदर हम डेमोक्रेसी की बातें करते हैं, डेमोक्रेसी का कहा जाता है it's a tyranny of majority, ये अक्सरियत की आमरीयत है।
या
आप सोच सौ साल तक सोच नहीं सकता पंद्रह फीसद मुसलमान है कि वो वज़ीर आज़म बन सके। पंद्रह फीसद ही मुसलमान इसराइल में है, सोच नहीं सकता कि सारी ज़िंदगी वहाँ पर वज़ीर आज़म बन सके, कुछ मेयर नहीं बन सकते। जिस जगह पर मुसलमानों की अक्सरियत है, बनारस में सैंतीस फ़ीसद हैं, औरंगाबाद में अठतीस फ़ीसद हैं, बॉम्बे में अठतीस फ़ीसद हैं, अहमदाबाद के अंदर कुछ पैंतीस चालीस फ़ीसद हैं। वहाँ बीजेपी का कट्टर किस्म का हिंदू मेयर होगा और उनको तो आप सोच सकते हैं जिस खौफ के अंदर वो लोग जिंदा रहने।
हमारा मसला पता क्या है? हमारा मसला ये है कि हमने इस आज़ादी की कदर नहीं की और ये अल्लाह को बहुत नापसंद है। उसकी नेमत को टुकराना बहुत नापसंद।
चौधरी साहब, आज़ादी की कदर नहीं की, इसका मतलब है
आज़ादी की कदर नहीं की, ये बहुत ब्रॉड बेस्ड है, लेकिन आज़ादी किसको कहते हैं, क्या आप अपने इन 24 करोड़ पाकिस्तानियों से पूछ सकते हैं? अगर इन्हें ये पूछना है तो ये सिर्फ गज़ा के दो मिलियन लोगों की हालत को देख के इन्हें के अंदाज़ा लगाएं। इन्हें मकबूजा कश्मीर के उन लोगों को जिनके घर में अपनों को मिलने की इजाज़त नहीं है, जो अपने बच्चों को नहीं मिल पाते हैं, उन्हें ये नहीं पता कि जो घर से निकला है वो वापस आएगा कि नहीं, जिन्हें ये नहीं पता कि जिन्हें कौन ले जाएगा, कौन उठा के ले गया है, कब आएगा या नहीं आएगा।
आएगा कि नहीं आएगा,
तो आज़ादी जो है सबसे पहले समझने की ज़रूरत है। जब आप आज़ादी समझ सकेंगे फिर आप आज़ादी की कदर भी कर सकेंगे। हमारे यहाँ तो आज़ादी सिर्फ ये है कि हमने अपने लिए कमा लिया, अपने लिए खा लिया और ख़ुद ही पहन लिया। हमारी आज़ादी अब सिर्फ इतनी है, हम अपने गिरदो पेश से लाताल्लुक़ सोसाइटी और मुआशरे की जो बुनियादें हैं उन्हें सिर्फ अपनी ज़ात की हद तक कैद करके आगे बढ़ रहे हैं। हम बिल्कुल देखने के लिए तैयार नहीं हैं। तो आज़ादी के लग़वी मानी समझाने की ज़रूरत है। लोगों को समझाएं कि हमें क्या हासिल करना है और उसके लिए काम करने की ज़रूरत है। मैं फिर इसी बात पे आ जाता हूँ कि हमें अपनी हद से काम शुरू करना चाहिए, हमें लोगों की तरफ नहीं देखना चाहिए, हमें अपने काम को आगे बढ़ाना चाहिए। लोगों में सोच का पैदा किया जाना और सोच को अमली जामा पहनाना किसी भी काम के आगाज़ के लिए ये बुनियादी चीज़ है। अगर हम इस पे कामयाब हो जाते हैं तो तवक्को रखी जा सकती है। तो ये नाइन इलेवन का वाक़या Khalil-ur-Rehman Qamar साहब ने याद कराया। हमने इन बीस बाईस तेईस सालों में क्या तब्दीली पैदा की अपनी सोसाइटी के अंदर, अपने मुआशरे के अंदर, मुसलमानों ने अपने अंदर या आज़ादी के मतवालों ने जो अपने इस मुल्क को, यानी फिर बात ज़रा सियासी हो जाएगी कि हम इस मुल्क की आज़ादी को ख़ुद खोने के दर पे हैं, हम ख़ुद इस मुल्क की आज़ादी को खोने के लिए काम कर रहे हैं। हम अपने गिरेबान एक दूसरे के हाथों में दे के हम समझते हैं कि हम आज़ाद मुआशरा हैं। आज़ादी इसका नाम है, आज़ादी सोच का नाम है। आज़ादी सबसे पहले मुझे आपकी बात सुनने और आपको मेरी बात समझने की सलाहियत बख्शती है। इस मुआशरे में ये सलाहियत ख़त्म हो गई है। हम अदम बर्दाश्त का मुआशरा बन चुके हैं, हम तशद्दुद का मुआशरा बन चुके हैं, हम सिर्फ अपने आप को दुरुस्त समझते हैं, हम जुल्म व सितम की उन तमाम बुनियादों को सही समझते हैं जो हमें
हम्म।
जो हम
सूट करती हैं, और हम हर उस चीज़ को गलत समझते हैं जो हमें सूट नहीं करती। तो जहाँ आज़ादी के मानी भी ये हों और इंसानियत के मानी भी ये हों और कारोबार का मानी भी यही हों, जो जो डेढ़ दो चार परसेंट पाकिस्तानी हैं जिनको ये नहीं पता कि महंगाई क्या है, जिन्हें ये नहीं पता कि कल उनकी ज़िंदगी में कोई मुश्किल आ सकती है, उनके अलावा बाकी लोगों को पूछ के तो देखें कि वो ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं।
हम्म।
हम्म।
किसी को आप कभी किसी डिस्पेंसरी पे जाएं, किसी आटे दाल की लाइनें तो हम सड़कों पे देखते हैं ना, जो फ्री डिस्पेंसरीज की लाइनें हैं ना, वहाँ पे लोगों की हालत देखें जाके, खुदा की कसम लोग पैरासीटामोल लेने के लिए ना सारा दिन गुजार देते हैं।
हम्म।
यानी ये हालत हो गई है लोगों की। और हम आज़ाद मुआशरा हैं और हम आज़ादी का जश्न मनाते हैं। हम चौदह अगस्त सड़कों सड़कों पर वो मोटरसाइकिलों के वो निकाल के सलंसर उसको आज़ादी का नाम देते हैं और हम इसको मुआशरा
वन व्हीलिंग।
बिल्कुल बिल्कुल।
समझते हैं। हम इतने बदनसीब हैं और जो बात करेगा इन मौज़ूआत पर वो मुजरम कहलाएगा और उसका सर कलम कर दिया जाएगा। और ये होता है, मैं तो रोज़ देखता हूँ, इस तरह बोलने वालों को माफ़ी नहीं मिलती, कहीं ना कहीं किसी ना किसी चौक चौराहे में
बिल्कुल सही। जी।
अब सर कलम नहीं करते, जबान कलम कर देते,
हम्म।
ज़बान बंदी करते हैं। चले
जी जी जी
जबान कलम हो जाए।
हाँ, मैं ये कलम भी नहीं कर रहे, ज़बान बंदी करते हैं।
हम्म। सौ फीसद आपने दुरुस्त बात की है चौधरी साहब। मैं Sahil साहब से भी यही पूछना चाहूँगी कि आप इस हवाले से क्या फरमाएंगे।
अरब के टाइम पे जो ग़ुलाम थे ना, मैं छोटा था तो सोचता होता था कि ये ग़ुलाम जब मार्केट जाते हैं, ये काम काज के लिए निकाले जाते हैं, तो ये भाग क्यों नहीं जाते? ये छोटा सा बच्चा था मैं, और मैं सोचता था कि ये बॉन्डेज, ये स्लेवरी कहाँ की स्लेवरी, ये होती कैसे है ग़ुलामी? मुझे कोई ग़ुलाम बनाएगा और मेरे मालिक ने मुझे काम से भेजा तो मैं तो घर नहीं आऊँगा। मगर ये सारे ग़ुलाम वापस अपनी मर्ज़ी से ही अपने घरों में आते थे। तो ये बाद में मुझे समझ आई जब साइकोलॉजी पढ़ी कि असल में ग़ुलामी ज़हन की ग़ुलामी होती है। वो डर के थ्रू वो जंजीर बांधी जाती है, वो डर की जंजीर होती है कि जो करोड़ों लोगों को सैकड़ों लोगों के ताबे करके रखती है और वो कहीं नहीं जाते, वो कुछ नहीं करते। तो 25 करोड़ बंदे अगर 25 बंदों के ग़ुलाम हैं तो इसका ताला हमें नज़र आता है, कुफल पूरी तरीके से अयां है, तो उसकी चाबी और उसको खोलने का तरीका भी हमें पता चल जाता है फिर। तो ये कुफल तोड़ना है या खोलना है, इसके पीछे वही नफ्सियात की ट्रेनिंग ही है, साइकोलॉजी की, कि किस तरीके से उस जहन के उन रेशों को आपने रीट्यून करना है, रीवायर करना है। तो ये प्रेशर अगर एक दफ़ा हमें पता हो कि 25 करोड़ का 25 बंदों पर जो प्रेशर है वो कहाँ से बिल्ड किया जाता है, वो बटन कहाँ पे लगे हुए हैं जहनों में, तो वो हम फिर दो तीन इदारे मिल के कर सकते हैं। मीडिया उनमें से एक इदारा है, स्कूल एक, एजुकेशन सिस्टम एक इदारा है और मस्जिद दूसरा तीसरा इदारा है। बाकी कोई ज़्यादा बड़ी इक्वेशन नहीं बनती इसकी।
तो अगर इस इक्वेशन को हम कॉन्शियसली एक फ्रेमवर्क के थ्रू इन तीनों इदारों को यकजा करके एक मुनज़्ज़म काविश करें तो ये आठ दस साल के अंदर हो सकता है काम। और आठ दस साल में मैं स्टेटिस्टिकली बता रहा हूँ, इसके पीछे भी एक एकेडमिक इक्वेशन है कि 25 करोड़ बंदों के अंदर हम अगर इसकी स्प्लिट लें तो टोटल 11 शहर बनते हैं जहाँ से असल में ये सारा का सारा कारनामा किया जा सकता है। और ये बड़े शहरों को फॉलो करते हैं बाकी के सारे कस्बे और गांव।
सही बात,
और इन बड़े 11 शहरों में भी हमें हंड्रेड परसेंट पॉपुलेशन नहीं चाहिए होती, इनकी भी एक स्प्लिट है हमारे पास। और इन स्टार्टअप्स के अंदर जो टेक्निकली मोस्ट क्रिटिकल स्टार्टा है वो ये लॉजिकल रीजनिंग क्रिटिकल थिंकिंग के थ्रू आप इनको अपनी ग़ुलामी से निकाल सकते हैं। सो, आज़ादी का जो असल में मुतज़ाद है वो कैद नहीं है, जेलों में बैठे हुए कैदी नहीं असल में ग़ुलाम। आज़ादी का मुतज़ाद असल में ग़ुलामी है और ग़ुलामी असल में ज़हन की ग़ुलामी होती। सड़कों पर फिरने से कोई इंसान आज़ाद नहीं हो जाता या जेलों में जाके कोई इंसान ग़ुलाम नहीं बन जाता। असल में ज़हन ताबे किसने कर लिया, सोच ताबे कर ली और वो डर बिठा दिया, तो उस डर के मारे डर के मारे वो वापस अपने आका के जिंदानों में आ जाते हैं रात को। हालांकि खुलेआम फिरते हैं, सड़कों पे नहीं नज़र आएगा आपको कि कौन ग़ुलाम है कौन आज़ाद। ये ज़हनों के अंदर झांक के पता चलता है कि कौन असल में आज़ाद है कौन ग़ुलाम है।
सही
तो ये अगर उधर से ग़ुलामी डाली जाती है ज़हनों के थ्रू तो उधर से आज़ादी भी डाली जा सकती है। तो यही काम है कि किस तरीके से हम इन लोगों को आज़ाद कर सकें। तो ये जो 25 करोड़ बंदे हैं इनकी दो तीन स्टार्टर्स हैं हमारे पास, सिक्सटी आठ परसेंट तो हमारा वो वाला लड़का और लड़की है कि जिसको हम अभी ग़ुलाम बना रहे हैं प्रैक्टिस कर करके, और वो बड़ों को देखता है और वो ये कहता है कि ज़्यादातर लोग कर रहे हैं तो ये अल्लाह रसूल ही की बात होगी, यही मोरालिटी होगी, यही सही और गलत है। हालांकि ज़्यादातर लोग करने का तो कुरान में अल्लाह ने कहा है कि ज़्यादातर लोग जो करते हैं वो तो वैसे ही गुमराही पे होते हैं। तो हम अगर इस इस मामले को इस एंगल से देखें तो हमारे ड्राइंग बोर्ड्स के ऊपर ज़्यादा बड़े वेरिएबल्स नहीं हैं, बहुत आसान आसानी से हो सकता है, मगर स्ट्रक्चर्ड अप्रोच, मीडिया के तीन चार चैनल्स जिनको पता हो कि इनकी पेनिट्रेशन ठीक है, उनके ऊपर वो वाली प्रोग्रामिंग हो जिसमें वो वाले अंसर अनासर नुमाया करके बताए जाएं और यूथ को मस्जिद भी ट्रेन कर रही हो, टेलीविज़न भी ट्रेन कर रहा हो।
बिल्कुल सही,
ठीक है, ठीक है,
बिल्कुल ठीक बात की आपने।
तो
ठीक हो गया Sahil साहब।
मैं एक छोटी सी बात जो है ना इस ऐड करना चाहूँगा यहाँ।
जी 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 फरमाइए।
मैंने 2000 2001 की बात है शायद, एक निजी टीवी चैनल पे उस दौर की फैसला साज कुव्वतों ने उसे इस्तेमाल किया सोच को तब्दील करने के लिए कंपेन।
दो हज़ार तीन
2002 या 2003 की बात है।
जी ठीक।
तो अगर मैं आज के मुआशरे को देखता हूँ तो उसकी बहुत अक्कासी होती है।
सही बात।
आज वो एक गैजेट जो है लोगों के अंदर सोच को तब्दील करने की वजह ज़रूर है, लेकिन क्या हम उसको मुस्बत इस्तेमाल करने में कामयाब हो रहे हैं, इस पर सवाल है। इस पर हमें काम करने की ज़रूरत है और ये तब तक मुमकिन नहीं होगा जब तक Khalil-ur-Rehman Qamar, Orya Maqbool Jan, Sahil Adeem, इस तरह के लोग बैठ के ये फैसला नहीं करेंगे कि हमें कौम को डायरेक्शन के लिए आगे बढ़ना है और हमें इन्हें रोज़ाना नब्बे सेकंड का एक पैगाम देना है और उन्हें अपने आप को इस काम के लिए आगे लाना पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल सही। बिल्कुल। हम्म।
और देखें, ये सोच जो है अब आपके हाथ में है। अगर आज आप उसको उस हाथ में उसके दिमाग और आंखों के सामने ले आएंगे तो यकीन मानिए कि ये नतीजा तेज़ी से तब्दील होगा। हाँ, फोकस करना पड़ेगा, आपको ये तय करना पड़ेगा कि आपका गोल क्या है। और मेरे नज़दीक आज का गोल हमें इस कौम को ये सबक देना है कि रिलीजियस स्कॉलर और पॉलिटिकल स्कॉलर जो है दोनों नाकाम हो गए हैं, दोनों के दरमियान इस फासले को पाटने का काम करना है।
हम्म।
सोसाइटियां तोड़ देना कामयाबी नहीं होती, ना नाकाम लोगों को छोड़ देना कामयाबी की वजह नहीं बन सकती। उन लोगों को कामयाबी के सफ़र में अपना हम सफ़र बना लेना कामयाबी हो सकती है।
हम्म। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
सोच की तब्दीली और अपने किरदार को उसके मुताबिक ढाल के मिसाल बना के हमें आगे बढ़ना है।
हम्म।
लड़ना झगड़ना मसाइल का हल नहीं है। हमें इख्तलाफ राय को सुनना, इख्तलाफ राय को दलील के साथ कबूल करवाने के फ़न से लोगों को भी आशना करना है और अपने आप को भी ये सबक देना है कि हमने हारना नहीं है।
हम्म।
हम्म।
लेकिन बदकिस्मती ये है कि हम हम भी ज़ब्त के उन बंधनों को तोड़ चुके कि जो हमारी बात नहीं मानेगा वो बेकार है, तो हम भी अपने घर बैठ जाते हैं।
बिल्कुल सही बात।
तो इस रविश को तर्क करने की ज़रूरत है।
तर्क करना पड़ेगा।
बिल्कुल नहीं कोशिश, बिल्कुल ठीक बात की कि कामयाबी जो है
और और ये सब कोई एक नज़्म आप अदीम हाशमी साहब मरहूम की अगर सुना, उन उनसे
वो तो उन्हीं से सुने, उन्हीं से सुने, वो तो बहुत अच्छा सुनाते हैं।
आपने भी
सुनेंगे
हाँ
आज
पढ़ी हुई है।
उनसे।
कलाम Khalil-ur-Rehman Qamar साहब से सुने, कोई आज के नाम पे डेडिकेट तो
हाँ हाँ
जी जी जी।
करें। आज जो कुछ सोच इन्होंने यहाँ जिसका आगाज़ किया, तो मैं
हम्म।
जी जी।
ये समझता हूँ इन्हें डेडिकेट करना चाहिए आज।
जी गुजारिश है आपसे।
इन्हें कौम को जगाने के लिए अपने
जी बिस्मिल्लाह।
हम्म।
अल्फाज से आगाज़ जो है ना
खलील साहब।
बिल्कुल बिल्कुल जी।
आज करना चाहिए।
एक बात बिफोर that कि मैं कुछ सुनाऊं, अभी मैं जब बात करूंगा तो यक लहजा चौधरी साहब थम जाएंगे और औरिया साहब के चेहरे पर एक मुस्कुराहट आएगी।
आज़ादी को डिफ़ाइन करना इस मुल्क में इसलिए बड़ा मुश्किल काम है कि अगर आप ठीक से ठीक से का मतलब है वो झूठी तारीख़ ना पढ़ें जो हमें पढ़ाई गई है।
सही।
तो याद रखिए, आज़ादी के जो सिंपल मानी हैं, तारीख़ ने साबित किया आज़ादी छीन कर ली जाती है।
हम्म।
आपको आज़ादी चाय की टेबल पर मिली हुई है, तो चाय की टेबल पर मिली हुई आज़ादी की कदर आज तक ना किसी ज़ीरो ने की ना कौम ने की।
बिल्कुल
आज़ादी का शऊर जब जागा है, जिसको आज़ादी बोलते हैं, वो आज के दिनों में जागा है। जब पता चला है कि कैद क्या होती है, ग़ुलामी क्या होती है और आज़ादी क्या होती है। अगर इस पर्टिकुलर टाइम से हम निकल गए और हमने सचमुच वो गोल अचीव कर लिया जिसका नाम आज़ादी है, तो हम बहैसियत कौम बच जाएंगे।
सही।
वरना मेरे पास कोई तसव्वुर नहीं इस बात का। मैं माफ़ी चाहता हूँ कि एक होप है जो मेरे पास पिछले दो साल से ढाई साल से नहीं थी, जो दो ढाई महीने पहले आई। अब उस होप का मेरा यकीन बनने में कितना वक्त लगता है खुदा बेहतर जानता है।
हम्म।
इस मौके पर कोई कलाम सुना दीजिए अपना।
उस उम्मीद के नाम कुछ सुना दें।
जी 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 बिस्मिल्लाह।
जी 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 जी
और ये यकीनन आप दो ढाई महीने पहले जो आपने कंसीव किया होगा, हमें कम अज़ कम उससे रोशनी ज़रूर डाल दें।
जी जी बिल्कुल। जी जी।
आप एक आध बात और कर लीजिए और मैं ठीक से याद कर लूँ उसको, वो बड़ी ज़रूरी नज़्म है।
ठीक ठीक ठीक।
सही बात।
और ये सब उतनी देर में आप सुना दें आप
तब तक मेरी गुजारिश है आपसे अदील हाशमी साहब की नज़म सुना दीजिए।
जी मैं मैं कौन से बहुत अच्छा सुनाते हैं।
चलिए मैं सुनाने जा रहा हूँ जी, आ गया
अच्छा
चलें जी
याद।
अच्छा अच्छा बिस्मिल्लाह।
खलील साहब।
दिलों को दर्द करने में छिहत्तर साल लगते हैं,
वाह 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 जी वाह।
अल्लाह दिलों को दर्द करने में
दिलों को दर्द करने में
दस साल।
छिहत्तर साल।
दिलों को दर्द करने में छिहत्तर साल लगते हैं, यहाँ बस कर उजड़ने में छिहत्तर साल
दस वाह
हाँ
वाह वाह
वाह
लगते हैं।
हाँ हाँ
जी वाह
वाह वाह वाह, क्या खूब कहना।
छिहत्तर साल पहले भी गुलामी सी गुलामी थी,
वाह वाह।
छिहत्तर साल पहले भी गुलामी सी गुलामी थी, नए जिंदान सजने में
गुलामी सी
छिहत्तर साल
छिहत्तर साल लगते हैं।
छिहत्तर साल लगते हैं।
वाह वाह।
सरों से मेरी औरत के दुपट्टे खींचने वालों,
वाह
सरों से मेरी औरत के दुपट्टे खींचने वालों, तुम्हारा खौफ बढ़ने में
के दुपट्टे खींचने
छिहत्तर
छिहत्तर साल।
छिहत्तर साल लगते।
साल छिहत्तर साल।
वाह जी माशा।
Sahil साहब कौ, कौन सी नज़्म का आप जिक्र करें?
मैंने गज़ल आपकी आप सुनाइएगा हाशमी साहब की, वो जो खेतों पे आग बन के सहाब आए तो है कम, दोज़ख का इस ज़मीन पे अजाब आए तो है कम। मैंने कहा आप ही सुनाए तो अच्छा लगता है।
<laughs>
मैं सुना देता हूँ मगर वो <laughs> जी मैं सुनाता हूँ ज़रूर ज़रूर।
और को सुना दें जो आपको उनकी पसंद है।
जी नहीं इस, इस मौके पे और क्या ये ज़रूरी है कि ये झटका भी ये झटका दिया जाए कौम को।
<laughs>
गज़ल है खेतों पे आग बन के सहाब आए तो है कम। खेतों पे आग बन के सहाब आए तो है कम, दोज़ख का इस ज़मीं पे अजाब आए तो है कम।
अल्लाह।
सर पर हर एक शख्स के सर पर हर एक शख्स के एक एक आफताब। सर पर हर एक शख्स के एक एक आफताब। हर रोज मिसले रोजे हिसाब आए तो है कम। हर रोज लोग बन के कबूतर हयात पाएं। हर रोज लोग बन के कबूतर हयात पाएं। हर रोज उनके सर पे उकाब आए तो है कम।
वाह वाह वाह।
दस्ते हवस छिदेगा कहाँ खारे नर्म से। दस्ते हवस छिदेगा कहाँ खारे नर्म से। नेजा भी कोई ज़ेरे गुलाब आए तो कम। तेरा लिखा करेगा यहाँ क्या असर अदीम।
वाह।
तेरा लिखा करेगा यहाँ क्या असर अदीम। या जिब्राईल लेके किताब आए तो है।
अल्लाह
जिब्राईल लेके किताब।
वो मुस्तंसर हुसैन तारड़ साहब का एक जुमला मुझे याद आता है, फरमाते हैं क्या पता क़यामत आ गई हो और हम दोज़ख में रह रहे हैं।
अल्लाह अल्लाह।
इकबाल ने इस कैफियत पे बहुत खौफनाक बात की है। वो कहता है ज़मन बर सूफ़ी और मुल्ला सलाम है, कि मैं अपने सूफ़ी और मुल्ला को सलाम करता हूँ कि पैगाम खुदा गुफ्तंद मारा, कि मुझे अल्लाह का पैगाम सुनाते हैं। बोले तावील शान और हैरत अंदाख़, लेकिन अजीब व गरीब तावील करते हैं कि हैरान रह जाते हैं। कौन? खुदा ओ जिब्राईल ओ मुस्तफ़ा। खुदा भी हैरान है ये क्या तावील करते हैं, जिब्राईल भी हैरान है ये क्या, और मुस्तफ़ा भी हैरान है।
चौधरी साहब, ये आपने Sahil साहब को सुना है, आपने औरिया साहब को सुना है, आपने खलील साहब के छिहत्तर साल सुने हैं। ये बिल्कुल प्रोग्राम का आखिरी लम्हात हैं। आप कैसे इसका ख़ुलासा करते हैं और क्या पैगाम देते हैं प्लेटफॉर्म से जो आज यहाँ पर गुफ्तगू हुई है सुनने वालों को?
मायूस नहीं होना चाहिए, कामयाबी की उम्मीद रखनी चाहिए, हिम्मत आपके साथ होनी चाहिए, कदम बढ़ाने की ताकत होनी चाहिए, इरादे मुसम्मम होने चाहिए, कामयाबी दूर नहीं है।
कोई नाकामी की उम्मीद नहीं है इंशाअल्लाह, मगर ज़रूरत है उन लोगों की, उन चेहरों की जो आगे बढ़ें, तो इंशाअल्लाह कामयाबी कदम चूमेगी, ज़रूर चूमेगी।
इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, बिल्कुल सही बात।
कामयाबी कदम चूमेगी, ज़रूर चूमेगी। Sahil साहब आपका बहुत शुक्रिया, चौधरी मोहम्मद अकरम साहब आपका बहुत शुक्रिया, और साहब आप तशरीफ़ लाए आपका बहुत शुक्रिया, और Khalil-ur-Rehman Qamar साहब आपने छिहत्तर साल पेश किए, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया उसका।
साल तो किसी और ने हमें पेश किया।
बल्कि हम उसके सामने पेश हैं।
हम तो पेश है, सही बात है, तो पेश है।
हम तो पेश है सामने, हमारी तो हमारी तो पेश ही लगी हुई है।
और और इसी बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का भी इसी उम्मीद के साथ, क्योंकि चौधरी साहब ने उम्मीद का भी जिक्र किया है, ताकत का भी जिक्र किया है, और हौसले का भी जिक्र किया है, और चेहरों का भी जिक्र किया है। हम इस उम्मीद के साथ अपने देखने वालों से इजाज़त चाहते हैं कि हम सतहत्तरवें साल में जब होंगे तो अल्लाह ताला हमें ये ताकत भी अता करेगा, हमें क़ुव्वत भी अता करेगा, और हम आइंदा बरस की जो Eid है उसको वाक़ियतन हकीकी अंदाज़ में एक Eid के तौर बनाएंगे, और हम उस सतहत्तरवें बरस में आने वाले सतहत्तर बरसों का अच्छा सामान ज़रूर करेंगे, ताकि हमारी आने वाली जो नस्लें हैं उनको वो आज़ादी मिले जिसके लिए कोशिश हमें करनी थी, हमने की, और आज जिसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं। बुशरा, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम लोगों का।
बिल्कुल जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया Eid Ka Samaa में हमारे साथ मिलजुल कर Eid की खुशियाँ बांटने के लिए, और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका जिन्होंने Eid Ka Samaa बांटा। ढेरों खुशियाँ और ढेरों मीठी मीठी बातें की। ढेरों खुशियाँ आपको भी मुबारक हो, और इसी तरह देखते रहे, हमें प्यार करते रहे। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें प्यार देने के लिए, हम पर ट्रस्ट करने के लिए। और Eid Ka Samaa से आप सबको एकदम फिर से Eid मुबारक।
Eid मुबारक।